This meeting is being recorded.
हरे कृष्णा, आप सभी भक्तों का आज के इस विशेष सत्र में बहुत बहुत हार्दिक स्वागत। आज का ये सत्र हमने इस्कॉन संस्था के जो संस्थापक आचार्य हैं, एसी भक्तिवेदांत स्वामी Srila Prabhupada ji, उनके ऊपर रखा है। और ये सत्र उनके ऊपर रखने का विशेष कारण ये है कि हाल फिलहाल में जन्माष्टमी का त्योहार हमने मनाया और जन्माष्टमी के त्योहार के अगले ही दिन Srila Prabhupada ji का आविर्भाव दिवस, यानी कि अपीयरेंस डे जिसे अंग्रेजी में बोलते हैं, या साधारण भाषा में जन्म दिवस उनका होता है। और उसी उपलक्ष्य में Srila Prabhupada ji का स्मरण करने के लिए, Srila Prabhupada ji के भक्तिमय चरित्र से प्रेरणा लेने के लिए आज का ये विशेष सत्र रखा गया है। और एक और कारण है कि हमारे कक्षा में हमारे आ, आ, भाग लेने के लिए प्रदीप जी और इला जी जो जुड़ते हैं America से, उनका भी एक विशेष निवेदन था कि जब भी कोई अवसर हो तो प्रभुपाद जी के जीवन से कोई कथा पुनः एक बार वो सुनना चाहेंगे, तो उनका भी एक प्रकार से मैं जो निवेदन है उसको पूरा करने का इस कथा के माध्यम से प्रयास कर रहा हूँ। <clears throat> पिछली बार भी जब जन्माष्टमी का उत्सव हमने मनाया था, उस पर भी हमने जन्माष्टमी को लेकर पिछले वर्ष भी कथा करी गई थी और उसके बाद हमने दो दिन, दो बार प्रभुपाद जी के जीवन चरित्र पर कथा करी थी। उसकी रिकॉर्डिंग भी यदि आप देखना चाहें तो वो यूट्यूब पे आपको मिल जाएगी। उस कथा में हमने प्रभुपाद जी के जीवन से जो उनका अलग-अलग घटनाएं हैं, जैसे उनका जन्म हुआ, बाल्यकाल हुआ और जैसे-जैसे उनका जीवन चला, उसी क्रम में हमने उनकी जीवन की कुछ प्रमुख घटनाओं के बारे में दो प्रवचनों के माध्यम से, एक सवा घंटे के दो दो प्रवचन हैं, उनके माध्यम से हमने अपनी जानकारी बढ़ाई। आज भी हम लगभग प्रभुपाद जी के जीवन के ऊपर ही प्रकाश डालेंगे, लेकिन आज की जो कथा है उसमें मुख्य रूप से हम प्रभुपाद जी के जीवन में जो भारतवर्ष में और America जाने से पहले या America जाने के बाद उन्होंने अपने जीवन में जिस जिस प्रकार के संघर्ष किए, उन संघर्षों के ऊपर अपना आज का प्रवचन केंद्रित करेंगे। आप देखेंगे कि प्रभुपाद जी के जीवन में जो संघर्ष हैं, उनकी जो इंटेंसिटी है, उनकी जो एक प्रकार से जो उनकी गहनता है, वो लगभग लगभग वैसी ही है जैसे आप महाभारत में पांडवों के जीवन चरित्र में देखते हैं। पांडव भी भगवान के अनन्य भक्त थे, लेकिन भगवान के अनन्य भक्त होने के बावजूद पांडवों के जीवन में भी बड़े संघर्ष उनको करने पड़े। तो प्रभुपाद जी के जीवन में भी आप देखेंगे कि उतने ही तीव्र संघर्षों का सामना उन्होंने अपने जीवन में किया। तो आज जो हम इस्कॉन संस्था के माध्यम से, उनकी पुस्तकों के माध्यम से, संस्था के मंदिरों के माध्यम से, इतनी विशाल भक्त समुदाय के माध्यम से जो हम कृष्ण भक्ति का आनंद जो ले रहे हैं उसके पीछे एक बड़ी संघर्षमय कहानी छुपी हुई है। उसका थोड़ा आभास आपको पिछली बार भी लगा होगा, पर आज विशेष रूप से हम उसको अपनी इस कथा के माध्यम से सामने लेकर आएँगे। कथा आरंभ करने से पहले एक बार मंगलाचरण प्रार्थना करेंगे। ओम अज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपः कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं। वन्देऽहं श्रीगुरोः श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरून् वैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्रजातं सहगणरघुनाथान्वितं तं सजीवम्। साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपादान् सहगणललिता श्रीविशाखान्वितांश्च। हे कृष्ण करुणा सिन्धो दीनबन्धो जगत्पते गोपेश गोपिकान्त राधाकान्त नमोऽस्तु ते। तप्तकाञ्चन गौराङ्गी राधे वृन्दावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौरभक्तवृंद। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे। चलिए आज की कथा आरंभ करते हैं। आज की कथा प्रभुपाद जी के जीवन चरित्र पर है, लेकिन हम प्रभुपाद जी के जीवन चरित्र में प्रवेश करने से पहले, उनके जीवन के संघर्षों में प्रवेश करने से पहले श्रीमद् भागवत के एक श्लोक के ऊपर थोड़ा सा समय देंगे और श्रीमद् भागवत के श्लोक के माध्यम से ये समझने का प्रयास करेंगे कि वास्तव में एक साधु व्यक्ति का हमारे जीवन में क्या विशेष स्थान है। तो ये श्लोक जो है वो श्रीमद् भागवतम के तीसरे स्कंद के 25वें अध्याय का 20वां श्लोक है।
यह श्लोक भगवान कपिल देव अपनी माता देवहूति को जब वो शिक्षाएँ दे रहे होते हैं तो उस संदर्भ में वो अपनी माता देवहूति को ये श्लोक बोलते हैं। <clears throat> तो श्लोक इस प्रकार है, प्रसंगम मजरम पाशमात्मनः कवयो विदुः, स एव साधुषु कृतो मोक्षद्वारम् अपावृतम्। प्रसंगमजरं पाशम् आत्मनः कवयो विदुः, स एव साधुषु कृतो मोक्षद्वारम् अपावृतम्। प्रसंगम अजरम पाशम आत्मनः। इसका अर्थ है, सांसारिक आसक्ति ही संसार का सबसे प्रबल बंधन है। प्रसंगम अजरम पाशम पाशम मतलब बंधन, प्रसंगम अजरम मतलब बहुत प्रबल बंधन है। प्रसंगम अजरम पाशम आत्मनः कवयो विधु, और कवयो मतलब बहुत बड़े विद्वान, विदु मतलब जानना। तो प्रत्येक विद्वान ये अच्छी तरह से जानता है कि सांसारिक आसक्ति संसार का सबसे प्रबल बंधन है। स एव साधुषु कृतो, किंतु यही आसक्ति यदि स्वरूप सिद्ध भक्तों के लिए हो जाए, तो यहाँ साधु शब्द का तात्पर्य प्रभुपाद जी ने कैसे लिखा है? स्वरूप सिद्ध भक्त, स्वरूप सिद्ध भक्त अर्थात भगवान के शुद्ध भक्त, अनन्य भक्त, जिनका भगवान की भक्ति के अलावा जीवन में और कोई उद्देश्य नहीं है। स एव साधुषु कृतो, मतलब यही आसक्ति यदि स्वरूप सिद्ध भक्तों के लिए हो जाए तो मोक्ष द्वारम अपावृतम, तो मोक्ष के द्वार खुल जाते हैं। तो यहाँ पर इस श्लोक के माध्यम से भगवान कपिल देव अपनी माता देवहूति को बोल रहे हैं कि ये बात जग जाहिर है, हर कोई जानता है कि संसार में जो आसक्ति होती है वो इतनी प्रबल होती है कि वो व्यक्ति को बांधने लगती है, बांध देती है। लेकिन यही आसक्ति जो संसार के प्रति इतनी स्वाभाविक रूप से किसी जीव की होती है, यही आसक्ति जब किसी साधु व्यक्ति अर्थात स्वरूप सिद्ध भक्त के लिए यदि वो जागृत हो जाए तो मोक्ष के द्वार खुल जाते हैं, मोक्ष के द्वार, मुक्ति के द्वार खुल जाते हैं। Srila Prabhupada जी ने श्रीमद् भागवत में इस श्लोक के ऊपर एक अच्छा खासा तात्पर्य दिया है, लगभग डेढ़ पौने दो पेज का ये तात्पर्य है। इस तात्पर्य को पढ़ना बड़ा रुचिकर होगा, बड़ा अच्छा होगा कि हम इस तात्पर्य की थोड़ा सा गहराई में जाएं और समझने का प्रयास करें कि प्रभुपाद जी कैसे इन, इन इस श्लोक को उन्होंने समझाया है। तो यहाँ प्रभुपाद जी लिखते हैं, यहाँ पर स्पष्ट कहा गया है कि किसी वस्तु के लिए आसक्ति होना बद्ध जीवन में बंधन का कारण है, किंतु यही आसक्ति किसी अन्य के प्रति हो तो मोक्ष का द्वार खुल जाता है।
आसक्ति की हत्या नहीं की जा सकती, इसे केवल स्थानांतरित करना होता है। भौतिक वस्तुओं के लिए आसक्ति को भौतिक चेतना कहते हैं और कृष्ण या उनके भक्त के लिए आसक्ति को कृष्ण चेतना अर्थात भावनामृत या भक्ति कहते हैं। फलतः चेतना आसक्ति की अभिव्यक्ति का माध्यम है। यहाँ यह स्पष्ट उल्लेख है कि जब हम अपनी भौतिक चेतना को शुद्ध करके कृष्ण चेतना में कर लेते हैं तो हमें मोक्ष प्राप्त होता है। इस कथन के बावजूद कि आसक्ति का परित्याग किया जाए, जीवात्मा के लिए यह संभव नहीं कि वह अनासक्त हो सके। <clears throat> जीव में स्वभावता किसी ना किसी वस्तु से आसक्त होने का झुकाव होता है। हम देखते हैं कि यदि किसी के कोई आसक्ति की वस्तु नहीं होती, यदि उसके संतान नहीं होती, तो वह अपनी आसक्ति कुत्तों तथा बिल्लियों में स्थानांतरित कर देता है। इससे सूचित होता है कि आसक्ति के झुकाव को रोका नहीं जा सकता। इसे श्रेष्ठ कार्य के उपयोग में लाना चाहिए। भौतिक वस्तुओं के प्रति हमारी आसक्ति होने से हमारी बद्ध अवस्था चलती रहती है, किंतु यदि इसी आसक्ति को भगवान में या उनके भक्त में लगा दिया जाए तो वह मोक्ष का स्रोत बन जाती है। यहाँ संस्तुति की गई है कि आसक्ति को स्वरूप सिद्ध भक्तों या साधुओं में स्थानांतरित कर दिया जाए। पर साधु है कौन? साधु कोई सामान्य व्यक्ति नहीं होता जो गेरुआ वस्त्र पहने हो या लंबी सी दाढ़ी रखे हो। भगवत गीता में बताया गया है कि साधु वह है जो बिना हिचकिचाहट के भक्ति में लगा रहता है। भले ही वह भक्ति के नियमों का दृढ़ता से पालन न करता हो, किंतु यदि परम पुरुष कृष्ण में उसकी अडिग आस्था है तो वह साधु समझा जाता है। साधुर एव स मंतव्यः। साधु भक्ति का कट्टर अनुयायी होता है। यहाँ पर संस्तुति की गई है कि जो ब्रह्म साक्षात्कार करना चाहता है या आध्यात्मिक सिद्धि का इच्छुक है, उसे चाहिए कि साधु या भक्त से आसक्ति करे। भगवान चैतन्य भी इसकी पुष्टि करते हैं। लव मात्र साधु संगे सर्व सिद्धि है। साधु की क्षण मात्र की संगति से सिद्धि प्राप्त की जा सकती है। महात्मा शब्द साधु का पर्यायवाची है। कहा जाता है कि महात्मा की सेवा मुक्ति का राजमार्ग है। द्वारम आहुर विमुक्ते है। महत सेवाम द्वारम आहुर विमुक्तेस तमो द्वारम योषिताम संगी संगम।
भौतिकतावादियों की सेवा करने से उल्टा प्रभाव होता है। यदि कोई किसी निरे भौतिकतावादी या इंद्रिय भोग में लिप्त व्यक्ति की सेवा करता है तो ऐसे व्यक्ति की सेवा से नरक का द्वार खुल जाता है। यहाँ इसी सिद्धांत की पुष्टि की गई है। भक्ति के प्रति आसक्ति भगवत सेवा के प्रति आसक्ति है, क्योंकि यदि कोई साधु की संगति करता है तो वह शिक्षा देगा कि किस प्रकार भगवान का भक्त पूजक तथा निष्ठावान दास बनाया जाए। साधु का यही वरदान है। यदि हम साधु की संगति करना चाहें तो हमें यह उम्मीद नहीं करनी चाहिए कि वह हमें बताएगा कि हम अपनी भौतिक स्थिति कैसे सुधारें, अपितु वह हमें शिक्षा देगा कि भौतिक आकर्षण रूपी कलमश की गांठ कैसे काटी जाए और भक्ति में हम कैसे ऊपर उठें। साधु की संगति का यही फल है। Srila Prabhupada जी की जय। देखिए, ये हमने प्रभुपाद जी का तात्पर्य पढ़ा। अब यहाँ पर इस तात्पर्य में जो प्रमुख बिंदु हैं उन पर थोड़ा सा चिंतन करेंगे। यहाँ पर प्रभुपाद जी इसी श्लोक को समझाते हुए कह रहे हैं कि आसक्ति की हत्या नहीं की जा सकती, इसे केवल स्थानांतरित करना होता है। प्रभुपाद जी यहाँ कह रहे हैं कि जब हम इस संसार में अपना जीवन बिताते हैं तो जीव के लिए बड़ा स्वाभाविक है कि किसी ना किसी वस्तु के प्रति, किसी ना किसी व्यक्ति के प्रति उसकी आसक्ति हो जाती है, उसका प्रेम हो जाता है। तो आसक्ति की हत्या नहीं की जा सकती, ये जीवात्मा का मूल स्वभाव है। प्रेम करना, कर्म करना, है, क्रियाशील होना, ये सब जो है वो जीवात्मा का मूल स्वभाव है। इस स्वभाव की हत्या नहीं की जा सकती, किंतु इसे केवल स्थानांतरित करना होता है। स्थानांतरित का मतलब एक जगह से दूसरी जगह इसको ले जाना होता है। अर्थात अभी हमारी आसक्ति भौतिकतावादी वस्तुओं में है, भौतिकतावादी व्यक्तियों में है, हमारी आसक्ति धन में है, हमारी आसक्ति बड़ा आदमी बनने में है, नाम कमाने में है, इन सब बातों में हमारी आसक्ति है। लेकिन जब इन सब बातों से अपनी आसक्ति को हम आध्यात्मिकता की ओर लगाते हैं, उसे कहते हैं आसक्ति को स्थानांतरित करना। प्रभुपाद जी यहाँ लिखते हैं, जीवात्मा के लिए यह संभव नहीं कि वह अनासक्त अर्थात इच्छा विहीन हो सके। कई बार लोग कहते हैं कि भी आध्यात्मिकता का अर्थ है कि कोई भी विचार ना हो, विचार शून्य हो जाइए, इच्छा विहीन हो जाइए, कोई भी किसी प्रकार की इच्छा ना रखें। प्रभुपाद जी इस बात का यहाँ खंडन करते हैं कि अनासक्त हो जाना, किसी में प्रेम ना रखना, किसी में इच्छा ना रखना, किसी वस्तु में इच्छा ना रखना, ये जीव के लिए संभव नहीं है। ये जीव के मूल स्वभाव के विपरीत है। उसके बाद वो कहते हैं, हम देखते हैं,
वो भी किया हुआ है तुमने सुना वही है।
नहीं आ रहा।
उसके बाद प्रभुपाद जी कहते हैं, हम देखते हैं कि यदि किसी की कोई आसक्ति की वस्तु नहीं होती, किसी की यदि कोई संतान नहीं होती, तो वह अपनी आसक्ति कुत्तों तथा बिल्लियों में स्थानांतरित कर देता है। तो हम देखते हैं अपने जीवन में कि मान लीजिए किसी व्यक्ति को संतान नहीं है, किसी के पास किसी व्यक्ति से, किसी वस्तु से प्रेम करने का कोई योग्य कोई साधन नहीं है, तो ऐसे में हम देखते हैं कि ऐसे लोग जो हैं, जो संतान विहीन होते हैं, तो वो भी अपनी आसक्ति को कहीं ना कहीं लगाने के लिए कभी कुत्ता पाल लेते हैं, कभी कोई बिल्ली पाल लेते हैं। तो प्रभुपाद जी ये ये समझाने के लिए कह रहे हैं कि आसक्ति को हम मार नहीं सकते, उसे हमें कहीं ना कहीं लगाना होता है। और यदि इसी आसक्ति को भगवान में या उनके भक्त में लगा दिया जाए तो वह मोक्ष का स्रोत बन जाती है। तो वह मोक्ष का स्रोत बन जाती है। तो आज की कथा हम भगवान के एक परम भक्त एसी भक्ति वेदांत स्वामी Srila Prabhupada जी के बारे में जो बोलने जा रहे हैं, तो आप ये समझ लीजिए कि प्रभुपाद जी जैसे भक्त की जीवन की कथा सुनना भी मोक्ष का एक स्रोत का कारण हमारे लिए बन सकती है। तो यदि यही आसक्ति भगवान या उनके भक्त में लगा दिया जाए तो वह मोक्ष का स्रोत बन जाती है। तो इस श्लोक के अंदर साधु करके एक शब्द जो आया है, तो यहाँ पर प्रभुपाद जी बता रहे हैं कि साधु का अर्थ क्या है। साधु का अर्थ है वह व्यक्ति जो भक्ति का कट्टर अनुयायी होता है। भक्ति मतलब भगवान की सेवा है, भगवान की सेवा का जो कट्टरता से पालन करता है, दृढ़ता से पालन करता है, ऐसे व्यक्ति को यहाँ साधु कहा गया है। उसके बाद प्रभुपाद जी कहते हैं कि चैतन्य महाप्रभु ने भी इस बात की पुष्टि की है कि एक साधु व्यक्ति की जो संगति होती है, साधु व्यक्ति से के साथ जो हमारी आसक्ति होती है, उसका बड़ा महत्व है, उसकी बड़ा महात्म्य है। वो क्या है? लव मात्र साधु संगे सर्व सिद्धि है। लव मात्र, लव मतलब एक क्षण जिसे होता है, जिसे हम एक सेकंड कहते हैं, उस सेकंड के भी यदि कई हिस्से किए जाएँ तो उसमें से एक जो छोटा हिस्सा होता है उसको लव कहा जाता है। तो लव मात्र साधु संगे सर्व सिद्धि होए। तो अगर भगवान के किसी शुद्ध भक्त की हम एक छोटे समय के लिए भी संगति कर लेते हैं तो उससे हमारा परम कल्याण संभव है। साधु की क्षण मात्र संगति से भी सिद्धि प्राप्त की जा सकती है। भौतिकतावादियों की सेवा करने से उल्टा प्रभाव होता है। तो इसके विपरीत यदि साधु की संगति करने के विपरीत यदि हम किसी भौतिकतावादी व्यक्ति की संगति करते हैं तो उसका प्रभाव उल्टा होता है। और प्रभाव क्या होता है? ऐसे व्यक्ति की सेवा से नर्क का द्वार खुल जाता है। हमारे लिए नर्क का द्वार खुल जाएगा, क्योंकि जब हम ऐसे व्यक्ति की आसक्ति करेंगे तो हमारी जीवन में भी भौतिकतावादी जो कामनाएँ हैं, जो इच्छाएँ हैं, वो प्रबल होने लगेंगी। और ऐसी इच्छाओं का जो हमें परिणाम मिलता है वो अच्छा नहीं होता है। <clears throat> यदि हम साधु की संगति करना चाहें तो हमें यह उम्मीद नहीं करनी चाहिए कि वह हमें बताएगा कि हम अपनी भौतिक स्थिति कैसे सुधारें। तो ये देखिए, ये बात बहुत महत्वपूर्ण है। कई बार आध्यात्मिकता को लोग सिर्फ़ अपनी भौतिक परिस्थिति को सुधारने का एक साधन बना लेते हैं कि पंडित जी हमें कोई ऐसा मंत्र दे दीजिए ताकि हमारा प्रमोशन हो जाए, हमें ऐसी कोई पूजा बता दीजिए कि हमारे लिए एक संतान उत्पन्न हो जाए, इत्यादि इत्यादि। तो यहाँ पर प्रभुपाद जी अपने तात्पर्य में स्पष्ट रूप से लिख रहे हैं कि साधु की संगति करने का हमारा उद्देश्य क्या होना चाहिए। साधु की संगति करने का हमारा उद्देश्य होना चाहिए कि कैसे हम इस संसार से जो भौतिकता की जो कलमश की जो गांठ है, उसको हम कैसे काट सकें, भगवान के प्रति अपना आकर्षण, भगवान के प्रति अपनी आसक्ति कैसे बढ़ा सकें, न कि अपनी भौतिक स्थिति कैसे सुधारें, इस बारे में हम साधु के पास जाएँ। तो इससे आप इस तात्पर्य से देखेंगे कि प्रभुपाद जी ने साधु का अर्थ बताया है, साधु की आसक्ति करने का परिणाम बताया है, मोक्ष उसका परिणाम वो बता रहे हैं। और साधु से जब हम संगति करते हैं, उनके पास जब हम जाते हैं, तो वास्तव में हमें उनसे क्या ग्रहण करना चाहिए, ये सब बातें उन्होंने अपने तात्पर्य में बताई हैं। तो बताने के पीछे उद्देश्य यह है, क्योंकि आज की जो कथा है वो भगवान के एक अनन्य भक्त आ, हमारे इस्कॉन संस्था के संस्थापक आचार्य एसी भक्तिवेदांत स्वामी Srila Prabhupada जी के बारे में है। तो उनकी कथा को सुनकर भी हम अपना जीवन आ, उसको कल्याणमय बना सकते हैं, उसको मोक्ष की ओर ले जा सकते हैं। तो आज की कक्षा में हम थोड़ा सा आपको Srila Prabhupada जी के आरंभिक जीवन के बारे में थोड़ा सा हम रूपरेखा देंगे। उसके बाद प्रमुखता जो आज की जो कथा रहेगी उसमें प्रभुपाद जी ने अपने जीवन में भारतवर्ष में जो भी उन्होंने समय बिताया, उसमें उन्होंने जो अनेक संघर्ष किए उनका थोड़ा सा विवरण आपको देंगे। और उसके बाद भारत से जब वो अमेरिका प्रचार करने के लिए गए अपने गुरु की आज्ञा के बाद कारण, तो तो उस दौरान उन्होंने किस प्रकार के संघर्ष किए उसके बारे में भी आज की कक्षा में हम थोड़ी बातें आपको बताएँगे। <clears throat> तो सबसे पहले प्रभुपाद जी के जीवन के बारे में हम उनके बाल्यकाल से आरंभ करेंगे, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देना चाहेंगे, थोड़ी सी भूमिका देना चाहेंगे। Srila Prabhupada जी वास्तव में एक प्रकार से एक शक्त्यावेश अवतार हैं, उससे कम नहीं है। शक्त्यावेश का अवतार होता है, अवतार का अर्थ ये होता है कि भगवान या भगवान का कोई प्रतिनिधि जिसको भगवान किसी एक विशेष शक्ति से आवेशित करके हैं इस धरती पर भेजते हैं ताकि वो मानवता के लिए, मानव जीवन के लिए कल्याणकारी उपदेश दे सकें। तो उसको इस शक्त्यावेश अवतार कहा जाता है। और Srila Prabhupada जी का विशेष जो प्रयोजन रहा धराधाम पर आने का, वो था यहाँ पर मानवता को भगवान श्री कृष्ण की अनन्य भक्ति से जागरूक कराना, उन सबको श्री कृष्ण भक्ति का उनके लिए प्रचार करना। तो इसी, इसीलिए Srila Prabhupada जी को हम यहाँ पर शक्त्यावेश अवतार कहते हैं। <clears throat> अब हम, हमने आज का ये जो विषय लिया है कि जिसमें हम Srila Prabhupada जी के जीवन में जितने भी संघर्ष वास्तव में उन्होंने किए, तो उन संघर्षों को आज हम क्यों सुनना चाह रहे हैं, उन संघर्षों से वास्तव में हाँ, हमारे लिए क्या ऐसा महत्वपूर्ण है कि हम उनके बारे में आज यहाँ पर चर्चा करें। तो देखिए, जैसे आपने श्रीमद् वाल्मीकि रामायण में भगवान राम का चरित्र सुना है, और वाल्मीकि रामायण जब हम पढ़ते हैं तो हम पाते हैं कि कितनी करुण रस से भरी हुई कथा है। पूरी पुस्तक में आप देखते हैं कि कैसे भगवान श्री राम, उनके भक्त माता सीता, लक्ष्मण, भरत जी, हनुमान जी इत्यादि इत्यादि जितने भी उनके साथ वहां पर चरित्र दिखाए गए हैं, या तो भगवान हैं या उनके भक्त हैं, सभी चरित्र जो हैं वो किस प्रकार से उनको अपने जीवन में अनेक अनेक कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। तो उन कठिनाइयों को जब हम देखते हैं तो वास्तव में हमारे हृदय में एक प्रकार से एक आध्यात्मिक रस जो है उसकी उत्पत्ति होती है। उन कथाओं के माध्यम से हम देख पाते हैं कि भगवान का हृदय कितना आ, कितना मधुर है, कितना विशाल है, कितना भक्त वत्सलता से वो भरा हुआ है, भक्तों के लिए प्रेम से भरा हुआ है। और उसी के साथ साथ हम ये भी देख सकते हैं कि जो भगवान के भक्त हैं, भरत जी का चरित्र देखिए, सीता जी का चरित्र देखिए, लक्ष्मण जी का चरित्र देखिए, हनुमान जी का चरित्र देखिए, तो उन करुणामयी कथाओं के माध्यम से उन भक्तों का चरित्र भी सामने निकल कर आता है। तो जैसे स्वर्ण को जब हम आग में, अग्नि में तपाते हैं तो स्वर्ण और चमकता है और सुंदर और सुनहरा बनता है। इसी प्रकार से जब हम भक्तों का जीवन, उनके जीवन में आए हुए संघर्षों के परिपाटी में देखते हैं, उनकी बैकग्राउंड में देखते हैं, तो हम देख पाते हैं कि भक्तों का जो जीवन चरित्र है, भक्तों का जो हृदय है, वो कितना सुंदर है, कितना सुनहरा है, स्वर्ण के समान किस प्रकार चमक चमकदार है। तो इसी तरह से जब हम Srila Prabhupada जी का जीवन देखते हैं तो हम समझ पाते हैं कि उन्होंने भगवान श्री कृष्ण की अनन्य भक्ति का प्रचार करने के लिए कितना दृढ़ संकल्प अपने जीवन में दिखाया। इतनी कठिनाइयाँ होने के बावजूद भी वो हम सबको कृष्ण भक्ति का इस प्रसाद को देने के लिए हमेशा कितना तत्पर रहे। तो जब हम इस प्रकार की कथाओं को पढ़ते हैं तो इससे हमारे जीवन में भी प्रेरणा आती है। हमारा भी प्रभुपाद जी जैसे भक्त के प्रति एक प्रेम का संबंध जो है वो प्रगाढ़ होता है और भगवान के साथ जब हमारा संबंध प्रगाढ़ होता है अथवा भगवान के भक्तों के साथ जब हमारे हृदय में एक प्रगाढ़ता का भाव रहता है, एक प्रेम का भाव रहता है, तो जैसा कि हमने अभी श्लोक में देखा भागवत के, ये हमारे लिए मोक्ष का द्वार, मुक्ति का द्वार, भगवान के भगवत धाम जाने का द्वार हमारे लिए खोल देता है। <clears throat> शुद्ध भक्तों की विशेषता ये होती है कि ये लोग जो होते हैं, ये जो व्यक्तित्व होते हैं, ये भगवान के मन को भली भांति समझते हैं। भगवान का हृदय कैसा है, भगवान का मन कैसा है, उसको भली भांति समझते हैं। हम जैसे जो जीव होते हैं, जो भौतिक जगत में भटकते रहते हैं, हिचकोले खाते रहते हैं, वो अपने मन को तो समझ नहीं पाते हैं, तो भगवान के मन को कैसे समझेंगे? तो इसलिए भी ये आवश्यक है कि हम भगवान के शुद्ध भक्तों की कथाएँ सुने, ताकि हम उनके मन को समझते हुए भगवान के मन को भी समझ पाएँ। <clears throat> भगवान के जो शुद्ध भक्त होते हैं वो सदैव कृष्ण भावना भावित रहते हैं। हमेशा भगवान के ही भावना में वो डूबे रहते हैं, हैं? और हमारी जो स्थिति है वो इस प्रकार की नहीं होती है। हम हमेशा जब भी इस संसार में रहते हैं, या तो अपने बारे में सोचते हैं या अपने सगे संबंधियों के बारे में सोचते हैं, भगवान की भगवत भक्ति में हमारा चिंतन जो है अक्सर इतना प्रगाढ़ नहीं होता है। तो भक्तों की जब हम कथा सुनते हैं, उनकी संघर्ष गाथा जब सुनते हैं, तो ये जो भावना है भगवान की भक्ति में रहना, भगवान की भक्ति भावना में रहना, ये भी प्रबल होती है, ये भी प्रगाढ़ होती है। <clears throat> भक्तों की कथाओं के माध्यम से हम भगवान का जो प्रेम है उसको सरलता से प्राप्त कर सकते हैं। क्यों ऐसा क्यों होता है? भगवान के जो भक्त होते हैं उनके साथ, उनके जीवन के साथ हम आसानी से एक संबंध स्थापित कर पाते हैं। जब भी हम पुराणों में, अपने उपनिषदों में जिस प्रकार के जो संवाद पढ़ते हैं, जिस प्रकार की जो कथाएँ पढ़ते हैं, उन कथाओं को पढ़ते हुए वास्तव में हम प्रेरणा तो प्राप्त करते हैं, लेकिन कई बार मन में ये प्रश्न उठता है या कई बार एक प्रकार से शंका उठ, उठने लगती है कि इतने पुराने ग्रंथ हैं, इतने पुराने कालखंड के ये चरित्र हैं, उनसे अक्सर हमारा इतना सरलता से जुड़ाव नहीं हो पाता है। लेकिन यदि कोई व्यक्ति हमारे ही कालखंड में आया है, हमारे ही जीवन काल के आसपास यदि उसका जन्म हुआ है, और जब हम उसके जीवन चरित्र को जब हम पढ़ते हैं, जब उसकी गहराई में जाते हैं, तो उनकी कथाओं से हम विशेष रूप से बड़ी सरलता से अपने आप को स्थापित कर पाते हैं, अपने आप को जोड़ पाते हैं। तो जब हम ऐसे भक्तों से सरलता से अपना जुड़ाव कर पाते हैं तो भगवत प्रेम भी हम सरलता से प्राप्त कर सकते हैं। क्योंकि भगवत प्रेम वास्तव में हम कैसे प्राप्त करते हैं, भक्ति हम कैसे प्राप्त करते हैं? भक्ति आती है भक्ति से, और भक्ति हमें कहाँ से मिलती है? भगवान के शुद्ध भक्तों से। तो शुद्ध भक्तों के जीवन चरित्र में अंदर जाने पर हम भगवान के भगवत प्रेम को सरलता से प्राप्त कर सकते हैं। अब थोड़ी सी चर्चा हम Srila Prabhupada जी के बचपन और उनकी युवावस्था के बारे में करेंगे। तो प्रभुपाद जी का जो जन्म था वो अठारह सौ छियानवे एक सितंबर को हुआ था। जन्माष्टमी के अगले ही दिन उनका जन्म हुआ था। जन्माष्टमी के अगले दिन नंदोत्सव मनाया जाता है कि जब भगवान श्री कृष्ण का जन्म हुआ तो नंद महाराज ने बड़ा सुंदर उत्सव मनाया। तो उसी दिन नंदोत्सव वाले दिन ही प्रभुपाद जी का जन्म हुआ था। तो चूंकि उनका जन्म नंदोत्सव वाले दिन हुआ था तो कई बार उनके जो बड़े बुजुर्ग थे उनको नंदूलाल नंदूलाल कह के भी पुकारा करते थे। उनके माता का नाम था श्रीमती रजनी देवी और उनके पिता का नाम था श्री गौर मोहन डे। वे बड़े ही कुलीन और संभ्रांत एक बंगाली परिवार में उनका जन्म हुआ था। सुवर्ण मलिक परिवार में उनका जन्म हुआ था और उनके पिता भी भगवान श्री कृष्ण के अनन्य भक्त थे। तो प्रभुपाद जी अक्सर अपने पिता के बारे में जब चर्चा करते हुए बताते हैं तो कहते थे कि मेरे पिता वास्तव में एक कपड़े के व्यापारी थे, कपड़े का उनका व्यापार था, लेकिन वास्तव में उनका मुख्य व्यापार क्या था? उनका मुख्य व्यापार था भगवान की भक्ति करना। और वे अपने पिता के जीवन से बड़ा प्रभावित थे और उनको अपना एक प्रकार से गुरु मानते थे, एक मार्गदर्शक मानते थे। और कई बार उन्होंने अपनी पुस्तकों में अपनी पुस्तकें जो हैं अपने पिता श्री गौर मोहन डे उनको भी उन्होंने उनको डेडिकेट करी हैं। <clears throat> उनके पिता का एक बड़ा मुख्य कथन था जो अक्सर वे बोला करते थे और प्रभुपाद जी अक्सर अपने प्रवचनों में उस कथन को दोहराया करते थे। उनके पिता अक्सर कहा करते थे कि यदि कृष्ण किसी को कुछ देना चाहें तो तुम कितना बटोर सकते हो, तुम्हारे पास हाथों की कमी पड़ जाएगी। यदि कृष्ण किसी को कुछ देना चाहें तो तुम दो हाथों से कितना बटोर लोगे, भगवान इतना दे सकते हैं। और यदि कृष्ण लेना चाहें तो तुम कितना रोक सकते हो। तो आज की कथा में आप देखेंगे कि कैसे भगवान श्री कृष्ण ने प्रभुपाद जी के जीवन में जब उनको दिया तो बहुत दिया, और जब उनसे लेना शुरू किया तो वो भी बहुत ले उनसे लिया गया। लेकिन शुद्ध भक्तों के जीवन में भगवान जब इस प्रकार की घटनाएं करते हैं तो वो एक प्रकार की लीलाएं होती हैं और हमें उन्हें उसी दृष्टिकोण से देखना चाहिए। <clears throat> उनके पिता जो थे वो कोई बहुत निर्धन व्यक्ति नहीं थे, ना ही बहुत अधिक धनवान व्यक्ति थे, लेकिन घर में उनके किसी प्रकार की कोई कमी नहीं थी। सभी रूप से साधन संपन्न थे। प्रभुपाद जी को शिक्षा के मामले में, घर में खाने पीने के मामले में, सुख सुविधाओं के मामले में किसी भी प्रकार की उनको कोई कमी नहीं थी। <clears throat> उनके पिता में, जैसा कि मैंने आपको बताया, हृदय से भक्त थे, एक कपड़े के व्यापारी थे और उनकी एक विशेषता ये थी कि उनकी दुकान में चूहे यदि हुआ करते थे तो वो दुकान बंद करने से पहले वो दुकान में अपने दुकान के स्थान पर जहाँ अंदर माल वगैरह रखा होता था, कपड़े इत्यादि रखे होते थे, तो वहाँ चूहों के लिए भोजन रखकर जाते थे। और उसको पीछे उनका कारण ये था कि भाई यदि चूहे के लिए मैं भोजन नहीं रखूँगा तो चूहे जो हैं वो कपड़ा खा जाएँगे, तो वो चूहों के लिए भी भोजन रखकर जाते थे। <clears throat> उनका समय सारणी जो था वो बड़ा ही विशिष्ट था। जैसा कि प्रभुपाद जी ने अपने पिता को लेकर कहा कि भाई उनका जो मुख्य व्यापार था वो था भक्ति करना, और उनका जो टाइम टेबल था, उनका जो समय सारणी था दिन में, उसमें प्रभुपाद जी के जो पिता गौर मोहन डे थे वो सवेरे छह बजे उठा करते थे। सवेरे छह बजे उठकर भगवान के लिए ताज़ा फ्रेश जो थे फूल लेकर आया करते थे और लगभग साढ़े सात बजे के आसपास वो भगवान की पूजा करना शुरू किया करते थे। साढ़े सात बजे तक जो पूजा आरंभ करते तो लगभग लगभग उनकी पूजा जो थी वो साढ़े ग्यारह बारह बजे तक चला करती थी। उसके बाद वो अपना दोपहर का भोजन लिया करते थे और एक बजे वो अपनी दुकान पर जाया करते थे। दुकान पर जाने के बाद वो लगभग दो घंटा आराम किया करते थे। अब आप देखिए कि सुबह छह बजे से उठकर लगभग तीन बज गए हैं अभी दिन के, और उनका अभी पूजा पाठ कंप्लीट हुआ है और भोजन और आराम समाप्त हुआ है। उसके बाद तीन बजे के बाद से उनका वहाँ व्यापार शुरू हुआ करता था और वो रात नौ बजे तक अपनी दुकान पर व्यापार किया करते थे। नौ बजे जब वो अपनी दुकान को बंद करके उसको बढ़ाकर जब वो अपना वापस अपना घर पर आते थे तो घर पर आने के बाद वो सीधा अपना भगवान के मंदिर में जाकर उनकी वहाँ पर पूजा किया करते थे, घंटी बजाया करते थे। अभय, जो कि प्रभुपाद जी का बचपन का नाम हुआ करता था, तो अभय उन दिनों उस समय तक जब नौ बजे तक उनके पिता वापस आते थे तो उस समय तक अभय जो था वो सो जाया करते थे। और <clears throat> जब उनके पिता वापस आने के बाद जब अपना दुकान पर घर पर मंदिर में घंटी बजाया करते थे तो उस घंटी की आवाज को सुनकर अभय उठता था और तुरंत अपने पिता के बराबर में आकर बैठता था और पिता के साथ पूजा करता था भगवान श्री कृष्ण की। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि कैसे प्रभुपाद जी को बचपन से ही बड़े प्रबल और प्रगाढ़ संस्कार भगवान की पूजा करने के लिए, भगवान की भक्ति करने के लिए उनको अपने पिता से मिले। उनके पिता को अभय से बड़ा विशेष स्नेह था। बड़ा स्नेह वो अभय के लिए अपना रखते थे। माता के साथ भी उनका बड़ा स्नेह था, लेकिन पिता के साथ उनका विशेष स्नेह था। उनके पिता गौरमोहन डे जब प्रभुपाद जी को कई बार डांटने के लिए यदि उनको प्रभुपाद जी को डांटना होता था या अभय को डांटना होता था तो बड़ा एक विशेष रूप से उनका व्यवहार था। प्रभु, अभय को डांटने से पहले वो पहले अभय को बोलते थे कि देखो आ, मैं अब तुमको डांटने वाला हूँ, तुमने गलती करी है इसलिए मुझे तुम्हें डांटना पड़ेगा। चैतन्य महाप्रभु के पिता भी हैं चैतन्य महाप्रभु को बचपन में डांटा करते थे और इतना कहने के बाद फिर वो अभय को डांटा करते थे। तो आप इससे प्रभुपाद जी के पिता की मानसिक स्थिति को आप समझ सकते हैं कि कितना उनका अपनी मानसिक स्थिति के ऊपर नियंत्रण था। हम लोग जब किसी को डांटते हैं या किसी को क्रोधित होते हैं तो वो आवेश, आवेग से होते हैं। मतलब हम कोई कोई उसके लिए बहुत प्लानिंग नहीं करते हैं कि हमें डांटना है, इतना डांटना है, दो मिनट तक डांटना है, इतना प्लानिंग नहीं करते हैं। हम महज अपने एक आवेश के कारण है, अपने आवेग के कारण, <clears throat> अपने मन की चंचलता के कारण मन के अनियंत्रित होने के कारण हम किसी को डांटने लगते हैं। तो इससे आप देख सकते हैं कि कैसे Srila Prabhupada जी के जो पिता थे, उनका अपने मन के ऊपर बड़ा गंभीर नियंत्रण था। उनकी माता जी रजनी जी जो हैं, प्रभुपाद जी को आगे पढ़ाने के लिए इंग्लैंड भेजना चाहती थी, लेकिन प्रभुपाद जी के पिता जो थे वो इस बात के बिल्कुल खिलाफ थे। वो चाहते नहीं थे कि प्रभुपाद जी जो हैं वो इंग्लैंड जाएँ, वकील इत्यादि बने। वो चाहते थे, प्रभुपाद जी के पिता चाहते थे कि वो राधा रानी के एक महान भक्त बने। इसलिए उनका वे मृदंग आदि बना बजाने में उस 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 संदर्भ में उनका प्रशिक्षण वो अक्सर कराया करते थे। <clears throat> अब हम थोड़ा सा देखेंगे कि प्रभुपाद जी जब बचपन से अब थोड़ा बड़े हो जाते हैं, अपना स्कूल कॉलेज जाने लगते हैं, तो वहाँ पर उनका जीवन कैसा रहता है। तो प्रभुपाद जी जब स्कूल कॉलेज गए तो वहाँ पर वे बड़े ही बुद्धिमान छात्र थे। उन्होंने अनेक अनेक विषयों में, जिसमें कि लिटरेचर, संस्कृत इत्यादि जितने भी ये विषय थे, उसमें बड़ा अच्छे से उन वो अपना पढ़ाई करते थे और बड़ा बुद्धिमान छात्र थे। उन्हीं के कॉलेज में, उन्हीं के स्कूल में सुभाष चंद्र बोस भी उनके एक साल वरिष्ठ उनके आ, उनके साथ वहाँ पर उनके कॉलेज में पढ़ा करते थे। तो उन्हीं दिनों स्वतंत्रता संग्राम का भी वहाँ पर माहौल काफ़ी था कलकत्ता में, और जिस समय की, जिस कालखंड की हम बात कर रहे हैं, तो स्वतंत्रता संग्राम के बारे में भी वहाँ पर काफ़ी बातचीत हुआ करती थी। और प्रभुपाद जी देखा करते थे कि कैसे जो अंग्रेज उनके अध्यापक हैं, अंग्रेजी जो अंग्रेज जो उनके पढ़ाने वाले हैं, वो कैसे भारतीय संस्कृति का, भारतीय सभ्यता का वो उपहास किया करते थे, उसको, उसकी निंदा किया करते थे, उसको उसका मजाक बनाया करते थे। तो प्रभुपाद जी को ये बात उनके मन में घर कर गई कि यदि इस भारत देश की जो समस्याएँ हैं वो जब तक नहीं सुधर सकती हैं, भारत देश अपनी संस्कृति को जब तक नहीं अपना सकता है, जब तक कि ये जो अंग्रेज हैं, ये भारत जो है वो इनसे आज़ाद ना हो। तो इसलिए वो स्वाधीनता संग्राम का जो आंदोलन था उसके प्रति आकर्षित हुए। साथ ही साथ वो महात्मा गांधी के प्रति भी आकर्षित हुए, क्योंकि महात्मा गांधी जो थे वो अपने हाथ में भगवत गीता रखते थे, भगवत गीता के बारे में बोला करते थे, और महात्मा गांधी जी का जो नेतृत्व करने की जो जो तरीका था वो भी आध्यात्म से थोड़ा बहुत उसका उसमें प्रभाव था। महात्मा गांधी जी का जो कीर्तन इत्यादि, भजन इत्यादि करने का जो एक तरीका था, जो शैली थी, वो भी अभय को काफी उसमें उसको रुचि लगी, उसमें उस, उनका प्रभाव, उससे उनसे वो काफी प्रभावित हुए। तो ऐसे में स्वाधीनता संग्राम के आंदोलन में वे भी कूद पड़े। और जब उन्होंने अपने कॉलेज में शिक्षा पूर्ण करी, तो जब डिग्री लेने का वक्त आया तो प्रभुपाद जी ने डिग्री लेने से मना कर दिया, क्योंकि वो जो डिग्री थी वो अंग्रेजी शिक्षा की थी, और चूंकि वो स्वाधीनता संग्राम से आकर्षित हो चुके थे तो उन्होंने ये डिग्री को लेने से मना कर दिया। <clears throat> उन्हीं दिनों इस प्रकार के आंदोलन भी चल रहे थे, जैसे जलियांवाला बाग का जो कांड हुआ था, रॉलेट एक्ट का जो वहां पर जो प्रावधान लाया गया था अंग्रेजों द्वारा। तो इसी संदर्भ में ये उन्हीं उसी समय की बात है कि जब अभय जो थे वो राजनीति की तरफ या स्वतंत्रता संग्राम की तरफ आकर्षित होने लगे थे। अब जब उनको, उनके पिता को ये पता लगा कि ये राजनीति की तरफ, स्वतंत्रता आंदोलन की तरफ ये जा रहे हैं, तो उनके पिता नहीं चाहते थे कि वो ये राजनीति इत्यादि करें। वो चाहते थे कि वास्तव में अभय जो है वो विवाह करे, कहीं कोई नौकरी करे, कहीं परिवार में अपना चलाए। और इस प्रकार से उनके जो पिता थे गौर मोहन डे, उन्होंने अभय की एक अच्छी कन्या देखकर, अपने ही आ, समाज में एक अच्छी कन्या देखकर उनका विवाह करा दिया। और अपने ही एक बड़े अच्छे मित्र डॉक्टर बोस, उनकी जो लेबोरेटरी थी वहां पर जो दवाई वगैरह बनाया करते थे, उस डॉक्टर बोस की अपने मित्र की एक लेबोरेटरी में उनको मैनेजर के पद पर उनकी नौकरी वहां पर लगवा दी।
तो अब अभय जो है वो एक मैनेजर के पद पर कार्यरत थे, अपना परिवार चला रहे थे, आ, उनकी पत्नी थी, धीरे धीरे उनकी एक संतान भी हो गई और ये उस समय की बात है जब अब अभय चरण के जीवन में एक बहुत ही बड़ा मोड़ आता है। तो इस समय जब वो एक दिन अपने बोस लेबोरेटरी में अपने दफ्तर में वहाँ बैठे थे, काम कर रहे थे, तो उनके एक मित्र थे जिनका नाम था नरेंद्र नाथ मलिक। वो नरेंद्र नाथ मलिक अभय चरण से मिलने वहाँ पर आते हैं और वो उनसे कहते हैं कि देखो, एक साधु से मैं तुम्हारी भेंट कराना चाहता हूँ और ये कोई ऐसे वैसे साधु नहीं है, ये बहुत ही पहुँचे हुए साधु हैं। तो अभय उनकी बात सुनते हैं, अपने मित्र की बात सुनते हैं और इसमें कोई रुचि नहीं लेते हैं, नरेंद्र मलिक के प्रस्ताव में कोई रुचि नहीं लेते हैं। अभय कहते हैं कि भाई देखो, मेरे घर में अनेक साधु आते रहते हैं, मैं उनसे अक्सर देखता रहता हूँ, वो मेरे पिताजी उनको बुलाते हैं, लेकिन बाद में आ, वो घर के पीछे जाकर जो भी दान दक्षिणा लेते हैं, उस दान दक्षिणा से वो चरस और गांजा पीते हैं। तो ऐसे साधुओं के प्रति मेरी कोई आसक्ति नहीं है, मेरा मिलने में कोई विचार नहीं है, कोई विशेष रुचि नहीं है। तो ये बात कहकर अभय जो है वो आ, मिलने से मना कर देते हैं। लेकिन नरेंद्र मलिक जो है वो फिर भी उनके पीछे पड़े रहते हैं कि नहीं, आपको चलना चाहिए, कोई ऐसे वैसे साधु नहीं है। वास्तव में नरेंद्र मलिक अभय को उस साधु से क्यों मिलाना चाहते हैं? क्योंकि अभय जो थे वो जो भी उनकी मित्र मंडली थी उनमें वो एक प्रकार से नेता के रूप में देखे जाते थे कि यदि अभय ने इस बात को आ, आ, मान लिया, इस बात को स्वीकार कर लिया कि ये एक पहुँचे हुए साधु हैं, तो वास्तव में ये एक पहुँचे हुए साधु हैं, हम भी फिर इनको स्वीकार कर लेंगे। तो अभय की इस प्रकार से अपने मित्र मंडली में एक बड़ा प्रभावशाली व्यक्ति के रूप में उनकी एक एक इमेज थी। तो अब जब वे अभय अपने वहाँ पर जाते हैं आश्रम में एक उस साधु से मिलने, तो चूँकि वो संस्कारी व्यक्ति हैं, बचपन में ही भक्ति में वातावरण में उनका जन्म हुआ है, तो जैसे ही साधु से वो मिलने जाते हैं तो साधु को वो दंडवत प्रणाम करते हैं, झुककर अपनी प्रणाम उनको अर्पण करते हैं। तो जैसे ही वो सर उठाते हैं, उठाकर जब साधु को देखा भी नहीं होता है उन्होंने, तो वही साधु कौन है? ये वास्तव में अभय के गुरु श्रील भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर, भविष्य में अभय चरण के गुरु बनने वाले हैं। तो वो अभी ठीक से बैठे भी नहीं है, ठीक से उन्होंने उस साधु का दर्शन भी नहीं किया है, भक्ति सिद्धांत महाराज का दर्शन भी नहीं किया है। इतने में ही भक्ति सिद्धांत महाराज अभय को देखते ही बोल देते हैं कि तुम तुम एक बहुत युवा व्यक्ति हो और तुम अंग्रेजी पढ़े हुए भी लगते हो, तुम्हारा अपने जीवन का ये उद्देश्य होना चाहिए कि तुम्हें भगवान श्री कृष्ण चैतन्य महाप्रभु के इस शुद्ध भक्ति के संदेश का प्रचार और प्रसार अंग्रेज़ी भाषा में पूरी दुनिया में, पूरे जगत में आपको करना चाहिए। अब अभय जो है वो अभी तक ढंग से बैठे भी नहीं हैं और कैसे उनके गुरु महाराज ने उनको ना तो वो उनका नाम जानते हैं, ना उनके बारे में कुछ समझते हैं और कैसे ही उनको ठीक से बैठे हुए बिना पहले ही उन्होंने उनको इतनी बड़ी बात, उनको उनके पूरे जीवन का एक उद्देश्य उनको दे दिया। लेकिन अभय ये बात सुनकर चुप नहीं बैठते हैं। वो उनका जो मन है उसमें एक प्रकार से तर्क करने वाला एक व्यक्ति है, अंग्रेज़ी पढ़ा हुआ, एक पढ़ा लिखा सुलझा हुआ एक व्यक्तित्व वाले वो मनुष्य हैं। तो वो ये सब बातें जैसे ही सुनते हैं वो तुरंत ही इस बात का विरोध करते हैं, इस बात का प्रतिकार करते हैं। कहते हैं कि आप कह रहे हैं कि चैतन्य महाप्रभु और श्री कृष्ण का ये भक्ति का संदेश हमें पूरी दुनिया में इसको फैलाना चाहिए, लेकिन सुनेगा कौन? भारत जो है वो अभी भी एक परतंत्र देश है, एक पराधीन देश है। यहाँ पर एक विदेश से आई हुई एक सभ्यता हमारे ऊपर शासन कर रही है। तो जब तक ये एक सभ्यता, विदेशी सभ्यता हमारे ऊपर शासन करती रहेगी, हमारा ये भक्ति का, शुद्ध भक्ति का संदेश सुनेगा कौन? लेकिन जब भक्ति सिद्धांत महाराज अभय का ये प्रतिकार सुनते हैं, उनका ये विरोध सुनते हैं, तो वो उनके इस हर तर्क को उसको अस्वीकार कर देते हैं भक्ति सिद्धांत महाराज। भक्ति सिद्धांत महाराज कहते हैं कि शुद्ध भक्ति का ये संदेश ऐसा है कि ये किसी भी अन्य बदलाव के लिए नहीं रुक सकता है। अभय चरण जो भी तर्क, जो भी दर्शन का प्रस्ताव भक्ति सिद्धांत महाराज को देते हैं, भक्ति सिद्धांत महाराज शुद्ध भक्ति के तर्क, शुद्ध भक्ति के दर्शन के आगे हर दर्शन को तुच्छ बताते हैं, हर दर्शन को निकृष्ट बताते हैं और उसे अस्वीकार कर देते हैं। वो यही कहते हैं कि ये संदेश किसी भी बदलाव के लिए रुक नहीं सकता है। वास्तव में आज की तारीख में इस पूरे जगत में एक प्रकार से इमरजेंसी लाई हुई है, एक प्रकार से बड़ा ही कठिन समय आया हुआ है और ये किसी भी बदलाव की प्रतीक्षा नहीं कर सकता है संदेश। इस संदेश को हमें शीघ्र अतिशीघ्र लोगों तक, मानवता तक हमको पहुंचाना चाहिए। और आज हम उस कथन की, उस वचन की सत्यता को आज हम सब लोग, ये वचन Srila Prabhupada जी के गुरुदेव ने कब दिया था? लगभग लगभग आज से 100 वर्ष पूर्व, आज 2022 है और मैं आपको बता रहा हूँ लगभग 1922 की बात, 1920 की बात। आज से लगभग 100 वर्ष पूर्व ये बात भक्ति सिद्धांत महाराज ने बोली थी।
लेकिन आज भी हम देख सकते हैं कि भारत देश जो है वो आज़ाद हो चुका है, स्वतंत्र हो चुका है, पर फिर भी है भारत देश में अब अंग्रेज़ों की बजाय जो है वो आज वर्तमान समय के जो राजनीतिज्ञ हैं वो आ गए हैं। वो अपने आपस के जो ये स्वार्थ हैं उनमें ही आपस में लड़ते रहते हैं और जनता की कोई परवाह नहीं करते हैं। तो भक्ति सिद्धांत महाराज जो थे वो एक शुद्ध स्वरूप सिद्ध भक्त थे भगवान के, एक साधु थे, जिन्होंने शास्त्र को बहुत अच्छे से जान रखा था, इस जीवन को बहुत अच्छे से समझते थे। तो उनकी जो पैनी जो दृष्टिकोण था, आध्यात्मिक जो दृष्टिकोण था, जो कालखंड के किसी भी बैरियर को चीरता हुआ आगे तक भविष्य में देख सकता था, उन्होंने इस बात को वहाँ पर उस समय संस्तुति की थी कि चाहे राजनीतिज्ञ कोई भी हो, राजनीतिज्ञ बदल सकते हैं लेकिन राजनीति जो है वो नहीं बदलेगी। राजनीति हमेशा इस दुनिया में रहेगी और राजनीति जब तक इस दुनिया में रहेगी तब तक इस देश में लोग भाग त्रस्त ही रहेंगे। तो ये जो संदेश है, कृष्ण भक्ति का जो संदेश है, ये किसी भी बदलाव की प्रतीक्षा नहीं कर सकता है। इसको हमें इमरजेंसी है, इसको हमें तुरंत ही लोगों तक, मानवता तक हमको पहुंचाना चाहिए। अब जब अभय ने इतना उनके साथ वहाँ पर काफ़ी समय तक उनके साथ तर्क किया, वाद इत्यादि किया, तो जब वे वहाँ से उठे और लौटकर बाहर आए और जब उनके मित्रों ने या नरेंद्र नाथ मलिक जो उनके मित्र थे, जब उन्होंने पूछा तो नरेंद्र ने कहा, अभय ने कहा कि ऐसा साधु वास्तव में मिलना बहुत कठिन है। <clears throat> और अभय के मन में यह भाव हुआ कि अभी कुछ ही समय पहले मैंने गृहस्थ आश्रम को स्वीकार किया है, मैंने विवाह के बंधन में बंधना स्वीकार किया है, तो यदि मैं विवाह के बंधन में ना बंधा हुआ होता, यदि मेरे ऊपर गृहस्थी की, पत्नी की, संतान की यदि कोई ज़िम्मेदारी नहीं होती, तो मैं वास्तव में पूर्ण रूप से, पूर्ण काल में, पूर्णकालिक रूप से भक्ति सिद्धांत महाराज का शिष्य बन गया होता और मैं उनकी सेवा पूर्ण रूप से करने लगता। तो ये अभय चरण के बचपन का और युवावस्था का एक प्रकार से थोड़ा सा एक मैंने चित्रण करने का प्रयास किया है कि कैसे अब अभय चरण जो है वो अपने हृदय में भक्ति सिद्धांत महाराज को लेकर उनके हृदय में एक बड़ा आदर का भाव है। प्रचार करने के प्रति उनकी निष्ठा जो है वो तीव्र हो चुकी है। स्वाधीनता संग्राम और कृष्ण भक्ति के प्रचार में अब वो स्पष्ट रूप से देख सकते हैं कि कृष्ण भक्ति का प्रचार ही वास्तव में मानवता के कल्याण के लिए सर्वोत्तम एक प्रकार से उपाय है। <clears throat> और ऐसी स्थिति में अब हम थोड़ा सा इस बात पर अभय चरण के जीवन में इस बात पर प्रकाश डालेंगे कि कैसे इस मान, मानसिकता में, इस इस दृष्टिकोण को लेकर अब अभय जो है अपना अगला जीवन, आगे का जीवन कैसे बिताते हैं, कैसे आगे चलाते हैं। तो अभय के जीवन में अब भक्ति सिद्धांत महाराज के लिए बड़ा गहरा आदर है और प्रचार को लेकर भी बड़ी गहरी उनके मन में एक भावना है कि कैसे इस प्रचार को आगे बढ़ाया जाए। और गृहस्थ जीवन को भी साथ वो लेकर चलना चाहते हैं, क्योंकि पत्नी है, बच्चे हैं, उस ज़िम्मेदारी से भी वो भागना नहीं चाहते हैं, उस ज़िम्मेदारी को भी वो स्वीकार करके आगे चलना चाहते हैं। तो ऐसे में उनके मन में जो रूपरेखा है वो ये है कि मैं अब अपना व्यापार अच्छे से करूँगा, व्यापार करके मैं जो धन कमाऊँगा उससे मैं अपने परिवार को भी बहुत अच्छे से उनको रख सकूँगा, उनका लालन पालन कर सकूँगा और साथ ही साथ व्यापार में जो अब मुझे जो धन मिलेगा उसमें जो जो अतिरिक्त धन मेरे पास बचेगा उस अतिरिक्त धन से मैं कृष्ण भक्ति का, भगवान चैतन्य महाप्रभु के संदेश का प्रचार जो है वो <clears throat> Bharat में, भारत के बाहर उसको मैं करने का पूरा पूरा प्रयास करूँगा। तो अब हम देखते हैं कि अभय के जीवन में कैसे अब संघर्ष का दौर आरंभ होने लगता है। तो आप देखेंगे कि अभय ने अपने जीवन काल में सन 1922 से लगभग ये कालखंड शुरू होता है और अपने जीवन काल में कैसे उन्होंने लगभग छह बार व्यापार आरंभ किया, व्यापार में असफल हुए और उसको फिर एक बार आरंभ किया। तो इसमें सबसे पहली बार जब वो अपना व्यापार आरंभ करते हैं तो अब वे प्रयाग में, मतलब जो आज की तारीख में इलाहाबाद जिसे हम बोलते हैं, प्रयाग में उन्होंने अपना व्यापार आरंभ किया। वो व्यापार कैसे आरंभ हुआ? पहले वो कलकत्ता में बोस लेबोरेटरी में डॉक्टर बोस के यहाँ मैनेजर के रूप में काम करते थे। अब डॉक्टर बोस ने उनको उत्तर भारत का एजेंट बनाकर इलाहाबाद में भेज दिया और वहाँ पर अब बोस लेबोरेटरीज के वो एक एजेंट के रूप में प्रयाग फार्मेसी के नाम से उन्होंने अपना वहाँ पर व्यापार शुरू किया और बोस लेबोरेटरीज से उनको सामान आता था और वो उत्तर भारत में उसकी सप्लाई किया करते थे और जिन जिन विक्रेताओं को वो, जिन जिन ग्राहकों को वो ये सप्लाई किया करते थे उनसे वो अपने पैसे लेकर आते थे और उनसे अपना प्रॉफिट कमाते थे। <clears throat> तो इस समय में प्रयाग में जब 1922 में अभय बाबू ने अपना व्यापार शुरू किया तो वे बड़ा सफल हुए। उनके पास बहुत धन हुआ और उनके उनका नाम भी बहुत फैला। यहाँ तक कि हमारे देश के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू और उनके पिता मोतीलाल नेहरू भी इनकी दुकान पर आया करते थे और इनसे दवा इत्यादि लिया करते थे।
तो जैसा मैंने आपको बताया कि उनका व्यापार बड़ा सफल हुआ, उन्होंने बहुत धन कमाया और वे इतने धनवान थे कि उन्होंने एक गाड़ी भी खरीद ली, मोटर कार, जिसे हम कार कहते हैं आज की तारीख में। <clears throat> तो उस समय में वो गाड़ी इतनी बढ़िया थी और इतनी महँगी गाड़ी थी कि पूरे इलाहाबाद में केवल दो लोगों के पास वो गाड़ी हुआ करती थी, जिनमें से एक जो थे वो अभय थे, अभय चरण। अब 1922 में जब उन्होंने व्यापार शुरू किया, पत्नी थी साथ में, संतान हो चुकी थी और एक संतान हो चुकी थी, दूसरी संतान भी हो चुकी थी और तीसरा भी अभी हुआ ही था। तो ये सब सन 1928 की बात है। तो उनकी पहली संतान जो थी वो एक पुत्री थी, जिसका नाम उन्होंने सुलक्षणा रखा। दूसरा जो था वो पुत्र था, जिसका नाम उन्होंने प्रयागराज रखा। और तीसरा छोटा सा बालक जो था वो उसका नाम था मथुरा मोहन। तो अभी तीन बच्चे हो चुके थे, जिसमें कि मथुरा मोहन अभी बिल्कुल शिशु थे, बिल्कुल अभी अभी उनका जन्म हुआ था। तो 1928 में ऐसे समय में गौड़ीय मठ गौड़ीय मठ क्या है? भक्ति सिद्धांत सरस्वती महाराज, जो प्रभुपाद जी के जो गुरु हैं, उनका स्थापित की हुई जो संस्था थी उसका नाम था गौड़ीय मठ। तो उस गौड़ीय मठ से दो संन्यासी, दो साधु प्रयाग में आते हैं और अभय चरण से मिलने जाते हैं उनकी प्रयाग फार्मेसी पर। वो अपना नाम बताते हैं भक्ति प्रदीप तीर्थ महाराज और अतुलानंद ब्रह्मचारी। अब वो जब अभय चरण से मिलने उनकी प्रयाग फार्मेसी पे जाते हैं तो बताते हैं कि हम यहाँ पर आए हैं धन एकत्रित करने, क्योंकि हम प्रयाग में एक मंदिर की स्थापना करना चाहते हैं। तो अभय उनको देखते ही पहचान जाते हैं कि ये तो गौड़ीय वैष्णव हैं। और आ, आ, भक्ति प्रदीप तीर्थ महाराज बताते हैं कि कैसे कैसे आ, भक्ति सिद्धांत सरस्वती महाराज प्रयाग में एक मंदिर की स्थापना करना चाहते हैं और वे अभय से सहायता चाहते हैं कि वो धन एकत्रित करने में उनकी सहायता करें। तो अभय जो हैं ये तुरंत स्वीकार करते हैं और उन लोगों का बड़ा सहायता करते हैं धन एकत्रित करने में और मंदिर अब आरंभ मंदिर का निर्माण कराने में, वहाँ पर लोगों तक पहुँचने में, प्रवचन देने में इत्यादि इत्यादि सब कार्यों में वो बहुत उनका सहयोग करते हैं। तो चार साल लगभग लग जाते हैं इस मंदिर को बनने में और लगभग अब 1932 का समय आ गया है जब मंदिर बनकर तैयार हो चुका है और भक्ति सिद्धांत महाराज जो हैं वो उद्घाटन करने के लिए अब आने वाले हैं। तो भक्ति सिद्धांत महाराज के आने से पहले अभय को पता लगता है कि वो वृंदावन में एक यात्रा पे आए हुए हैं और वहाँ पर अभय अपने परिवार के साथ ये मन बनाते हैं कि वो जाकर भक्ति सिद्धांत महाराज से मिलने जाएँ। तो कार्तिक के समय में भक्ति सिद्धांत महाराज से अभय मिलने जाते हैं और वहाँ पर अनाउंसमेंट होती है कि अभी भक्ति सिद्धांत महाराज का प्रवचन होगा और उसके बाद जो भक्त लोग हैं वो शेषाशाही मंदिर वो उसके दर्शन करने के लिए जाएँगे। तो अभय वहाँ पर प्रवचन में बैठते हैं। तो बीच बीच में लोग उठते चले जाते हैं, कभी किसी कोई कोई सेवा है, कभी कोई किसी कार्य से निकल जाता है, लेकिन वो प्रवचन लगभग लगभग पाँच घंटे तक चलता है। और प्रवचन में अभय जो है वो बड़ा ही ध्यान से अपने गुरुदेव को बैठकर बड़ा ध्यान से, बड़ा सतर्कता से अपना उस प्रवचन को सुनते हैं। और इस प्रकार से जब प्रवचन पूरा हो जाता है तो अभय वापस आ जाते हैं और भक्ति प्रदीप महाराज मंदिर के उद्घाटन के अवसर पर जब भक्ति सिद्धांत महाराज वहाँ पहुँचते हैं तो भक्ति प्रदीप महाराज अभय का अभय की मुलाकात भक्ति सिद्धांत सरस्वती से कराते हैं। और वो बोलते हैं कि देखिए महाराज, इन्होंने बड़ी सहायता करी, धन एकत्रित कराने में उन्होंने बहुत लोगों के साथ हमारा सहयोग किया। और मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि ये आपसे दीक्षा लेने में इच्छुक हैं तो मैं सहर्ष अभय चरण का नाम आपके लिए आपकी दीक्षा के लिए मैं रिकमेंड करना चाहता हूँ, मैं उसका, मैं उसकी अनुशंसा करना चाहता हूँ, मैं उसकी सिफारिश करना चाहता हूँ। तो भक्ति सिद्धांत महाराज को जब ये पता लगता है कि ये मेरे से दीक्षा लेना चाहते हैं तो उन्हें तुरंत याद आता है कि कैसे अभय मेरी कक्षा में पाँच घंटे तक बिल्कुल एकनिष्ठ होकर, बिल्कुल ध्यान पूर्वक उसने मुझे सुना। तो भक्ति सिद्धांत महाराज कहते हैं हाँ मैं जानता हूँ, इनको सुनना बहुत पसंद है, इनको भगवान की कथा का श्रवण करना बहुत पसंद है। तो यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि हालाँकि अभय ने मंदिर के निर्माण के लिए बहुत धन एकत्रित करने में गौड़ीय वैष्णवों की सहायता करी, लेकिन भक्ति सिद्धांत महाराज ने इस बात पर अधिक ध्यान नहीं दिया कि इन्होंने धन एकत्रित कराया मंदिर निर्माण के लिए, बल्कि इस बात पर अधिक ध्यान दिया कि इन्होंने कृष्ण कथा को लेकर अभय चरण के मन में बड़ी एक उत्कंठा है, उसके प्रति एक बहुत ही लगाव है, बहुत ही प्रेम है। कहने का भाव ये नहीं है कि मंदिर के लिए धन एकत्रित करना अच्छा कार्य नहीं है, वो भी भगवान की भक्ति ही है, लेकिन यहाँ पर ये बताने का प्रयास किया जा रहा है कि भगवान की कोई भी भक्ति का जो अंग है, उसका जो आधार है वो भगवान की कथाओं का श्रवण करना ही है। तो इसलिए भक्ति सिद्धांत महाराज बड़ा उनसे प्रसन्न होते हैं और उनको दीक्षा देते हैं। तो अभय चरण की अब दीक्षा हो चुकी है, अभय चरण का नाम अब पड़ चुका है अभय चरणारविंद दास। तो अभय चरण उनका बचपन का नाम था जो माता पिता ने दिया था। अब भगवान भक्ति सिद्धांत महाराज से दीक्षा लेने के बाद उनका नाम हो जाता है अभय चरणारविंद दास।
अब आप देखते हैं कि दीक्षा होने के बाद, भक्ति सिद्धांत महाराज से संपर्क होने के बाद, अभय के जीवन में अब एक मोड़ आने लगता है जिसमें भगवान श्री कृष्ण की योजना उनके जीवन में आगे क्या होने वाली है वो साफ-साफ दिखाई देने लगती है। अब अभय के जीवन में संघर्ष का जो कालखंड है वो आरंभ हो जाता है। <clears throat> पत्नी उनकी दीक्षा लेने से मना कर देती हैं। पत्नी उनका स्वभाव में वास्तव में आध्यात्मिक जीवन जो अभय का है उसमें कोई वो बाधा नहीं बनती है, लेकिन सकारात्मक रूप से सहयोग करने से वो मना कर देती हैं। उनका, उनकी जो पत्नी थी उनका मानना ये था कि भाई ठीक है, ये पूजा पाठ अच्छी बात है, लेकिन उसको इस स्तर तक ले जाना कि हम प्रचार करेंगे, मंदिर निर्माण कराएँगे, देश विदेश घूमेंगे, उस सब कार्यों में उनकी पत्नी की रुचि अधिक नहीं होती है, तो वो दीक्षा लेने से मना कर देती हैं। इस बात से अभय को थोड़ा कष्ट पहुँचता है, लेकिन वो इस बात को स्वीकार कर लेते हैं। अब उनके व्यापार में, जैसा मैंने आपको बताया कि प्रयाग में उन्होंने पहला प्रयास किया, अब उनके व्यापार में कठिनाइयाँ आना शुरू हो जाती हैं। उनके जो आ, उनके जो बॉस थे डॉक्टर बोस, कलकत्ता में जो बैठा करते थे, जिनके एजेंट बनकर वो वहाँ प्रयाग में व्यापार कर रहे थे, उनको पता लगता है कि अभय के व्यापार में लगभग दस हजार रुपए का बकाया हो चुका है, और दस हजार रुपए उन समय में एक बहुत बड़ी रकम हुआ करती थी। तो डॉक्टर बोस इसकी इंक्वायरी कराते हैं कि इस बकाये के पीछे क्या कारण है। तो अभय के को लेकर तो उनको कोई कारण नहीं मिल पाता है, लेकिन वो अब उन्हें उधार पर माल देना बंद कर देते हैं। और जब उधार पर माल देना उनको मिलना बंद हो जाता है, तो अभय का ये जो व्यापार है वो उसमें भारी कमी आ जाती है, उसमें वो ठप होने लगता है, उसमें कठिनाइयाँ आरंभ होनी शुरू हो जाती हैं। तो अब ये अभय ने जो अब ये जो प्रयास किया था अपने परिवार को बसाने का, अधिक से अधिक धन कमाने का, ताकि परिवार का लालन पालन कर सकें और प्रचार के लिए भी धन लगा सकें, प्रचार प्रचार का भी कार्य आरंभ कर सकें, अब वो मामला जो था वो ठप होने लगा। उन्होंने भक्ति प्रदीप तीर्थ महाराज को, अतुलानंद ब्रह्मचारी को दिखाया कि देखिए मेरे साथ ऐसे ऐसे हो गया है। तो अतुलानंद ब्रह्मचारी बोलते हैं कि ये तो देखिए वास्तव में भगवान कृष्ण की ही व्यवस्था है जो वो आपको सफल नहीं होने देना चाहते हैं। वास्तव में श्री कृष्ण की इच्छा है कि आप पूर्ण रूप से, पूर्णकालिक, फुल टाइम आप प्रचार में अपने आप को लगा लें। तो लेकिन ये बात सुनते ही अभय चरण जो है वो तुरंत कहते हैं कि नहीं नहीं, मैं इस तरह से पूर्ण रूप से नहीं आ सकता हूँ, मेरे पास परिवार है, मेरे बच्चे हैं, मैं उनकी ज़िम्मेदारी से नहीं भाग सकता हूँ, मैं उनकी ज़िम्मेदारी को उठाकर ही कुछ ना कुछ इस मामले में करना चाहूँगा।
अब दूसरा प्रयास वो क्या करते हैं? दूसरा प्रयास करने के लिए अब वो प्रयाग छोड़कर बंबई आते हैं। बंबई में उन्हें स्मिथसोनियन लेबोरेटरी में वहाँ पर कार्य मिल जाता है। लेकिन पहले से पहले दिन से ही बात जो है वो नहीं बन पाती है। पहले दिन से ही वहाँ जो दफ्तर है, वो जो ऑफ़िस है, वहाँ पर राजनीति शुरू हो जाती है। उनके जो मैनेजर हैं, वहाँ पर उनको पता लगता है कि ये बड़ा ही काबिल व्यक्ति है। तो उनके जो मैनेजर हैं, वो उनके डायरेक्टर को लेकर, सीनियर डायरेक्टर को लेकर उनकी शिकायतें करते हैं, उनके प्रति, उनके विरोध में कान भरने लगते हैं और अभय को वहाँ पर स्मिथसोनियन लेबोरेटरी में कोई सफलता नहीं मिल पाती है और पुनः एक बार फिर वो आ, आ, किसी व्यापार को लेकर सफल नहीं हो पाते हैं। अब <clears throat> वे अपना अगला प्रयास जो करते हैं वो बंबई में ही करते हैं और बंबई में ही वो अपना दूसरा व्यापार आरंभ करते हैं। अब उनके पास तीन बच्चे हो चुके हैं, जैसे मैंने आपको बताया सुलक्षणा बड़ी बेटी, दूसरा बेटा प्रयागराज और तीसरा बेटा मथुरा मोहन। तो उनके तीन बच्चे हो चुके हैं। परिवार के लिए पैसे कमाने की उनकी इच्छा अभी भी बनी हुई है और जो अतिरिक्त धन है उसको प्रचार में लगाना चाहते हैं। इतना सब होने के बावजूद भी, व्यापार बंद होने के बावजूद भी, इतनी कठिनाइयाँ होने के बावजूद भी उनके प्रचार के प्रयास में कोई कमी नहीं आती है। वो उनका प्रचार जो है वो वैसे के वैसे ही उसको चलाते रहते हैं। <clears throat> लेकिन इस समय अभय चरण जो है वो एक भगवान श्री कृष्ण द्वारा लिखे गए, बताए गए श्रीमद् भागवत में एक श्लोक पर उनका ध्यान जाता है और वो श्लोक इस प्रकार है। <clears throat> यस्याहम अनुग्रहणामि हरिष्ये तद्धनं शनैः तदो धनं त्यज्यन्त्यस्य स्वजना दुख दुखितम। तो यहाँ भगवान श्री कृष्ण दसवें स्कंद में ये बोल रहे हैं, यदि मैं किसी पर विशेष कृपा करता हूँ तो यस्याहम अनुग्रहणामि। हरिष्ये तद्धनम शनै शनै मतलब धीरे धीरे, हरिष्य मतलब हर लेना, तद मतलब उसका, धन मतलब पैसा, वेल्थ, मैं धीरे धीरे उसे उसके धन से वंचित करता रहता हूँ। ततो धनम त्यज्य तंस्य स्वजना, तब ऐसे निर्धन व्यक्ति के स्वजन तथा मित्र उसका परित्याग कर देते हैं। दुख दुखितम, इस प्रकार वह कष्ट पर कष्ट सहता है। तो ये श्लोक जो है वो अभय चरण को पता लगता है।
जब बंबई में आने के बाद भी वो जो व्यापार जो अपना आरंभ करना चाह रहे हैं, जो दूसरा प्रयास वो मुंबई में करते हैं, वो भी ठप हो जाता है, वो भी किसी प्रकार से नहीं चल पाता है। तब वो इस श्लोक को पढ़ते हैं और इस श्लोक को पढ़कर वो सोचते हैं, वो अपने वरिष्ठ सन्यासियों को दिखाते हैं, भक्ति रक्षक श्रीधर महाराज को दिखाते हैं कि महाराज देखिए ये श्लोक लिखा हुआ है, भागवतम में मैंने ये श्लोक पढ़ा है, क्या ये श्लोक मेरे लिए लिखा गया है? क्या ये श्लोक मेरे ऊपर फिट बैठता है? तो भक्ति रक्षक श्रीधर महाराज कहते हैं कि लगता तो यही है कि ये श्लोक तुम्हारे ऊपर पूर्ण रूप से फिट बैठता है कि भगवान नहीं चाहते हैं कि तुम किसी प्रकार से ये भौतिक व्यापार इत्यादि कार्यों में लगो। भगवान संभवतः यही चाहते हैं कि तुम पूर्ण रूप से प्रचार करने में लग जाओ। तो अब बंबई में जैसा मैंने आपको बताया, अभय के प्रचार कार्य में कोई कमी नहीं आती है और वो बंबई में जो मंदिर है वहाँ पर आ, आ, सेवा करते रहते हैं। ऐसे में जो वहाँ पर जो वैष्णव जन है वो भक्ति सिद्धांत महाराज से, उनके गुरु से ये आ, सिफारिश करते हैं कि देखिए ये सब काम तो कर रहे हैं, इनका व्यापार ठप हो चुका है, फुल टाइम ये मंदिर में आते हैं, पूरा इन्होंने सब संभाल रखा है, सब इनको बहुत पसंद करते हैं, क्यों ना इनको बंबई का, बंबई मंदिर का अध्यक्ष बना दिया जाए, प्रेसिडेंट बना दिया जाए। तो भक्ति सिद्धांत महाराज इस बात को वहाँ पर कहते हैं कि देखो अभी इसको मैनेजमेंट में लगाने की आवश्यकता नहीं है, जब समय आएगा तब ये सब कुछ कर लेगा, जब समय आएगा तब ये सब कुछ कर लेगा। तो देखिए जो शुद्ध भक्त होते हैं वो भविष्य में देख पाते हैं। तो ऐसे भक्ति सिद्धांत महाराज ने अभय चरण को लेकर, प्रभुपाद जी को लेकर ये एक प्रकार से भविष्यवाणी की। <clears throat> अब उन्नीस सौ सैंतालीस की समय आ गया है, भक्ति सिद्धांत सरस्वती महाराज का तिरोभाव हो चुका है, अभय चरण का व्यापार पूरी तरह से ठप हो चुका है और दूसरा प्रयास भी, पहला प्रयास कहाँ ठप हुआ? प्रयाग में। दूसरा प्रयास अब कहाँ ठप हो रहा है? बंबई में। तो बंबई में प्रयास ठप होने के बाद अब वो कलकत्ता आ जाते हैं। कलकत्ता आने के बाद वो एक बहुत बड़ी फैक्ट्री लगाते हैं, दवाओं की फैक्ट्री होती है और आरंभ से ही उस फैक्ट्री में समस्याएँ बनी रहती हैं। परिवार का भी साथ नहीं मिलता है, प्रचार कार्य करने के लिए जो वो मैगजीन इत्यादि छापना चाहते हैं, कागज वगैरह लेना चाहते हैं, उसमें भी उनको कोई सहयोग नहीं मिल पाता है। गौड़ीय मठ, उनके जो गुरु महाराज का जो ये मठ जो स्थापित उन्होंने किया था, वहाँ पर भी अंदरूनी लड़ाई झगड़े कलह इत्यादि शुरू हो जाते हैं, तो गौड़ीय मठ भी ठप होने लगता है। तो इस तरह से अभय का जो वो तीसरा प्रयास है कलकत्ता में, ये लगभग 1938, 1944, 5-6 साल का जो कालखंड है, ये उस समय की बात है। तो वो बड़ी फैक्ट्री भी उनकी किसी भी कारण से नहीं चल पाती है। ऐसे समय में अभय ने वहाँ पर श्रीमद् भगवत गीता पर लगभग 12 वर्ष का समय लगाकर उसके ऊपर एक टीका लिखी होती है और उनको एक दक्षिण भारत के एक बड़े धनाढ्य सेठ अलगप्पा जिनका नाम था, जिनको दक्षिण भारत का बिरला भी कहा जाता था, वो उनकी भगवत गीता को छापने के लिए हामी भर देते हैं। लेकिन जिस दिन वो अभय अपनी अलमारी में वो भगवत गीता की जो एक मैनुस्क्रिप्ट है उसको लेने के लिए पहुँचते हैं तो देखते हैं कि उनकी मैनुस्क्रिप्ट जो है वो किसी ने चुरा ली है, वो वहाँ पर नहीं है। ये तो नहीं पता लग पाता है कि चोरी किसने करी है, लेकिन वो भगवत गीता की पांडुलिपि जो है मैनुस्क्रिप्ट वो नहीं मिल पाती है। लेकिन अभय इन सब बातों को देखकर बिल्कुल भी निराश नहीं होते हैं। उनको थोड़ा खींच तो उठती है कि भाई ये क्या हो रहा है, लेकिन निराश बिल्कुल नहीं होते हैं। अगले ही दिन वो फिर से भगवत गीता की वो जो उनकी टीका है उसको लिखना आरंभ कर देते हैं। अब की बार जब उनका व्यापार ठप होता है तो उनके स्वप्न में पहली बार उनके गुरु महाराज भक्ति सिद्धांत सरस्वती प्रकट होते हैं और अभय से ये निवेदन करते हैं कि वो पूर्ण रूप से संन्यास जल्दी से ले लें। लेकिन अभय जब को जब उन्हें सपना आता है तो बड़े झटके के साथ उठते हैं और कहते हैं कि नहीं, संन्यास तो मैं नहीं ले सकता हूँ, मेरा परिवार है, मेरी संतान है, मुझे उनका लालन पालन करना है, उनकी ज़िम्मेदारी उठानी है। अब ये तीसरा प्रयास था, पहला प्रयास था प्रयाग, दूसरा था बंबई और तीसरा प्रयास ये कलकत्ता। तो ये देखिए कि प्रयास के बाद प्रयास वो कर रहे हैं, व्यापार स्थापित करना चाह रहे हैं, लेकिन हर बार प्रयास जो है वो विफल हो रहा है। ऐसे में कोई सामान्य व्यक्ति हो, इतनी विफलताएँ देखने के बाद हर सामान्य व्यक्ति जो है वो इस प्रकार के झटके अपने जीवन में नहीं सह पाता है। लेकिन वो प्रभुपाद जी जो है वो फिर भी हार नहीं मानते हैं। अब वे लखनऊ आते हैं। अब ये समय है जब भारत स्वाधीन हो चुका है, उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ अड़तालीस इस समय की बात है, और लगभग चालीस हजार रुपए का निवेश करके वो एक कंपनी आरंभ करते हैं। ऐसे समय में आ, वो अपना प्रचार करने का जो उनका कार्य है वो चलता रहता है। अब वो प्रचार कार्य करते करते भारत का वो जो आजाद भारत का वो जो मंत्रिमंडल है उसमें अनेक मंत्रियों को, प्रधानमंत्रियों को, कैबिनेट के मंत्रियों को वो चिट्ठियाँ लिखते हैं कि कैसे उन लोगों को, सब लोगों को हरिनाम कीर्तन के लिए, भगवान श्री कृष्ण के लिए, चैतन्य महाप्रभु के संदेश के प्रचार प्रसार के लिए उन्हें प्रभुपाद जी की सहायता करनी चाहिए। लेकिन किसी भी पत्र का उन्हें जवाब नहीं मिलता है। ऐसे में अखबार में वो एक फोर्ड कंपनी का एक समाचार देखते हैं। फोर्ड कंपनी के समाचार में वो लिखा होता है कि उनका जो मालिक है, फोर्ड कंपनी का जो मालिक है, वो अपने कंपनी के जो कर्मचारी हैं उनका मोटिवेशन लेवल बढ़ाने के लिए कोई किसी व्यक्ति को ढूंढ रहा है। तो ये प्रभुपाद जी जो हैं वो फोर्ड कंपनी के डायरेक्टर को एक पत्र लिखते हैं कि मेरे पास वो नॉलेज है, मेरे पास वो जानकारी है कि कैसे इन लोगों का जो मोटिवेशन लेवल है उसको ऊपर किया जा सकता है, उसको बढ़ाया जा सकता है। लेकिन उसका भी उन्हें कोई जवाब नहीं मिलता है। यहाँ पर समझाने का प्रयास मैं ये कर रहा हूँ कि प्रभुपाद जी के जीवन में कष्ट पर कष्ट, असफलताओं पर असफलताएँ आ रही हैं, लेकिन प्रचार करने के प्रति उनकी जो उत्कंठा है, उनकी जो एनर्जी है, उनकी जो ऊर्जा है, उसमें कहीं कोई किसी प्रकार की कमी नहीं आ रही है। उनका चौथा प्रयास भी ठप हो जाता है। जो चालीस हज़ार रुपए का जो निवेश वो करते हैं, कंपनी आरंभ करते हैं, वो भी नहीं चल पाती है, वो प्रयास भी उनका ठप हो जाता है। अब वे पांचवा प्रयास करने के लिए एक बार फिर पुनः प्रयाग वापस आते हैं। यहाँ सात हज़ार रुपए का लोन लेकर और पिछले इन्वेस्टमेंट में जो चालीस हज़ार रुपए का जो उन्होंने किया था, उसमें से जो बचा कुचा रह जाता है, उसको लेकर वो एक बार फिर प्रयाग में पुनः प्रयास आरंभ करते हैं। और यहाँ पर एक वो बड़ी फैक्ट्री लगाते हैं और फैक्ट्री के काम से, अक्सर व्यापार के काम से वो झांसी उनको जाना पड़ता है। तो झांसी में जब वो लोगों से मिलते हैं तो उनको एक व्यक्ति की तरफ़ से एक प्रस्ताव आता है कि एक स्थान है, एक बिल्डिंग है, जिसका नाम है भारतीय विद्या भवन। तो ये भारतीय विद्या भवन तुम ले लो और यहाँ से तुम अपने प्रचार का जो कार्य है उसको आरंभ करो। तो अभय वहाँ पर दस हज़ार रुपए की लागत लगाकर एक संस्था का आरंभ करते हैं, उसका नाम होता है लीग ऑफ़ डिवोटीज। और लीग ऑफ़ डिवोटीज के लिए वो उस समय दस हज़ार रुपए खर्च कर देते हैं। लेकिन ये जो भारतीय विद्या भवन की जो ये बिल्डिंग है, ये वहाँ पर जो झांसी में जो गवर्नर हैं, उनकी जो पत्नी है, उसकी नज़र भी इस बिल्डिंग पर होती है। और चूँकि ये गवर्नर की पत्नी है, ये गवर्नर की पत्नी वहाँ पर कोई महिला कल्याण के लिए कोई वहाँ पर गतिविधियाँ जो है आरंभ करना चाहती हैं, उसके लिए उनको ये बिल्डिंग चाहिए होती है। तो राजनीति करने लगती हैं वो, जिस व्यक्ति की ये बिल्डिंग होती है उसके ऊपर दबाव डालती हैं और उस पर दबाव डालने के कारण अभय को ये बिल्डिंग नहीं मिल पाती है, प्रभुपाद जी को ये बिल्डिंग नहीं मिल पाती है। तो इतने में ही यहाँ प्रचार में भी उनको असफलता मिल रही है, व्यापार में भी असफलता मिल रही है। इतने में ही प्रयागराज में, प्रयाग में जो उनकी जो फैक्ट्री है, उनके नौकर का उनको संदेश आता है कि वो फैक्ट्री चोरी, फैक्ट्री में चोरी हो गई है और लोग बाग फर्नीचर, साजो सामान, इक्विपमेंट सब उठाकर ले गए हैं। तो अब ऐसे में अभय को एक बार फिर वही श्लोक ध्यान आता है जो मैं अभी आपको थोड़ी देर पहले दिखा रहा था। यस्याहम अनुग्रहणामि हरिष्ये तद्धनम शनैः तदो धनम त्यज्यतंस्य स्वजना दुख दुखितम। भगवान जब किसी के ऊपर विशेष कृपा करते हैं तो उसे धीरे धीरे उसके धन से वंचित करते जाते हैं। तो अभय को जब अब इस बार ये जो श्लोक ध्यान आता है तो वो खूब ज़ोर से हंसने लगते हैं। एक तरफ़ तो उनकी फैक्ट्री बर्बाद हो गई, सब चोरी हो गया, इतना नुकसान हो गया, लेकिन अभय इस श्लोक को स्मरण करते हुए हंस रहे हैं कि कैसे भगवान वास्तव में चाह रहे हैं कि मैं उनकी पूर्ण रूप से सेवा करने में संलग्न हो जाऊँ। अब पांचवा प्रयास प्रयाग में पुनः एक बार असफल होने के बाद पुनः वो एक बार फिर छठा प्रयास करने के लिए कलकत्ता वापस आते हैं। वहाँ पर विमल टोन लेबोरेटरीज के नाम से एक बार फिर वो अपना कार्य शुरू करते हैं और इस बार बड़े, बहुत बड़े स्केल पर वो कार्य शुरू करते हैं और इस कंपनी को वो स्टॉक एक्सचेंज में भी वो लिस्ट कराते हैं। लेकिन ये प्रयास भी उनका सफल नहीं हो पाता है और भारी नुकसान का उनको सामना करना पड़ता है। ऐसे में जब इतना नुकसान हो रहा है, जब इतनी असफलता मिल रही है, तो अभय जो है वो श्रीमद् भागवत का शरण लेते हैं और श्रीमद् भागवत को पढ़ने में, उसमें ध्यान लगाने में वो अपना समय बिताते हैं। तो एक दिन जब वो वापस घर आते हैं तो देखते हैं कि श्रीमद् भागवतम पढ़ने के लिए जब वो अलमारी खोलते हैं तो श्रीमद् भागवतम वहाँ से गायब होती है। तो हुआ क्या होता है कि उनकी पत्नी ने श्रीमद् भागवतम की जो प्रति है वो एक रद्दी वाले को, अखबार वाले को बेच देती हैं। किस लिए? क्योंकि घर में उनको चाय और बिस्कुट खाने के लिए, पीने के लिए उनके पास सामान नहीं था, उनके पास पैसे नहीं थे। अब प्रभुपाद जी जब ये सब देखते हैं तो उनके हृदय में, उनके मन में जो ये आध्यात्मिक जो विचारों का आंदोलन चल रहा है और परिवार की तरफ़ से जब कोई साथ उनको नहीं मिलता है और असफलताएँ जब वहाँ उनको दिखाई देने लगती हैं, तो अब वो निश्चय कर लेते हैं कि अब वास्तव में अब उनको ये घर परिवार त्याग कर पूर्ण रूप से भगवान की सेवा में लग जाना चाहिए। अब वो चले जाते हैं, पत्नी देखती है उनको जाते हुए, बच्चे देखते हैं उनको जाते हुए, लेकिन कोई रोकता नहीं है। क्यों? क्योंकि वो अक्सर आते जाते रहते हैं, व्यापार करने के लिए आते हैं, जाते हैं और जब भी वो जाते हैं तो पुनः वापस लौट के आते हैं। तो सबने यही सोचा कि इस बार गए हैं तो फिर वापस आएँगे, लेकिन इस बार जब अभय अपने उस घर से कदम बाहर निकालते हैं तो फिर वापस नहीं आते हैं। वहाँ से लौट, वहाँ से घर छोड़कर वे जाजीग्राम जाते हैं, जहाँ वो परमहंस महाराज के मठ में अपना समय बिताते हैं। सुबह से लेकर शाम तक सिर्फ़ जप करते हैं। आप देखिए कि जो व्यक्ति प्रयाग में आज से लगभग 20-25 साल पहले जो प्रयाग का सबसे धनी व्यक्ति था, जिसके पास ऐसी गाड़ी थी जो पूरे प्रयाग में सिर्फ़ एक और व्यक्ति के पास थी, आज उसके पास अपनी बेसिक जरूरतों को पूरा करने के लिए भी धन नहीं था।
वहाँ पर दस रुपए वो धन के लिए उधार मांगते हैं, अपने दोस्त से उधार मांगते हैं, उनका परिवार उनका साथ नहीं दे रहा है, प्रचार में वो सफल नहीं हो रहे हैं। वो उस मठ में जाकर महाराज से एक धोती कुर्ता मांगते हैं ताकि वो प्रचार करने के लिए जा सकें। एक बार पुनः वो झांसी वापस जाते हैं कि वो पुनः से वहाँ जो प्रचार आरंभ किया था उसको आरंभ कर सकें, लेकिन फिर भी उसको वहाँ पर भी सफलता उनको नहीं मिलती है। अब देखिए, परिवार की तरफ़ से भी उनको बड़ी कठिनाइयों का सामना अपने जीवन में करना पड़ा। कुल उनके 36 वर्ष के वैवाहिक जीवन में आठ बच्चे उनको आठ संतानें हुई। तीन संतानें उनकी बचपन में ही उनकी मृत्यु हो गई, जो कि उस समय एक साधारण सी बात हुआ करती थी। तो जो पाँच और जो उनकी संतानें थी उनकी तरफ़ से भी उन्हें ज़्यादातर संतानों की तरफ़ से उनको कोई विशेष सहयोग नहीं मिल पाया। उनकी जो सबसे बड़ी पुत्री थी, उसका नाम था सुलक्षणा। उसका उन्होंने विवाह कर दिया था। वो फिर विवाह करके अपने परिवार में चली गई थी तो अपने परिवार में जाने के बाद उनका अपने पिता से कोई बहुत ज़्यादा संपर्क नहीं रहा। दूसरा जो उनका बच्चा था, उनका जो बालक था, संतान थी, उसका नाम था प्रयागराज। उसको वो मानसिक रूप से विक्षिप्त हो गया था, जिसे हम कहते हैं कि मानसिक रूप से एक प्रकार से पागलपन का शिकार हो गया था। प्रभुपाद जी ने अपने पितृ का, पिता का दायित्व निभाते हुए उसका सबसे महँगे अस्पताल में उसका इलाज कराया। थोड़े दिन के लिए कुछ फ़र्क पड़ा, लेकिन बाद में हालत जो थी वो नहीं सुधरी, वैसे के वैसे ही रहा। और एक दिन प्रयागराज जो था वो घर छोड़कर भाग गया और कूड़े के ढेर से वो भोजन खाया करता था और प्रभुपाद जी उसकी स्थिति को देखकर बड़ा दुखी हुआ करते थे, बड़ा परेशान हुआ करते थे। <clears throat> तो उस प्रकार से भी प्रयागराज की तरफ़ से भी प्रभुपाद जी को कोई सुख देखने को नहीं मिला। मथुरा मोहन जो उनकी तीसरी संतान थी, इसका जन्म 1932 में हुआ। जब ये 19 साल के थे तो प्रभुपाद जी वो अपना घर छोड़कर चले गए और उनके घर छोड़ने के कारण मथुरा मोहन अपने पिता पर बहुत अधिक क्रोधित रहे हैं कि क्यों ये हमको छोड़कर चले गए। उन्हें अपने पिता से घृणा हो गई और ऐसा उनके पिता के प्रति उनका व्यवहार रहा। उनकी जो चौथी पुत्री थी, चौथी संतान थी, वो पुत्री थी, उसका नाम था भक्ति लता। जब वो उन्होंने घर छोड़ा तो तेरह चौदह साल की वो थी और प्रभुपाद जी के इस प्रकार घर छोड़ने से वो पुत्री भी बड़ा अपने पिता से रुष्ट रही, अपने पिता से वो भी बड़ा ही क्रोधित रही। इसलिए उसने अपने जीवन में कभी विवाह नहीं किया। और वो भक्ति लता जो थी, वो अपने छोटे भाई, यानी कि प्रभुपाद जी की जो पांचवी संतान थी, जिसका नाम था वृंदावन चंद्र, वो उनके पास ही अपना जीवन उन्होंने बिताया। केवल जो उनकी जो पांचवी संतान थी वृंदावन चंद्र, वो ही एकमात्र उनकी ऐसी संतान थी जिन्होंने अपने पिता की कार्यों की सराहना करी। जब उनके पिता कलकत्ता छोड़कर जब America के लिए जाने लगे थे, जलदूत पर चढ़ने लगे थे, तब वृंदावन चंद्र ही उनको वहाँ जलदूत जो जहाज़ था उस पर चढ़ाने के लिए, उस पर छोड़ने के लिए वो वहाँ तक आए थे।
तो पिता के लिए संतानों का इस प्रकार का व्यवहार, इस प्रकार का जीवन वास्तव में ये भी बहुत कष्टप्रद स्थिति रहती है। <clears throat> अब वे दिल्ली आ गए हैं। दिल्ली में वे सड़कों पर भगवत दर्शन नाम की जो पत्रिका उन्होंने लिखी है, उसका वितरण कर रहे हैं। और इस समय वो लिखते हैं कि मैं इस समय सबसे अकेला अनुभव मैंने किया। और इसी समय वो सुमति मोरारजी से भी मिले और उनसे America जाने के लिए बार बार उनसे विनती करने लगे। भगवत दर्शन का जो वितरण करते थे, उसको वितरण करने में भी उन्हें बड़ी नकारात्मक एक प्रकार से प्रतिक्रियाएँ मिलती थी। कोई भी व्यक्ति उनसे इस प्रकार का जो पत्रिका थी उसे लेने से इनकार कर देता था, मना कर देता था। तो इससे बड़ा ही डिस्करेजमेंट महसूस हो सकता है किसी भी सामान्य व्यक्ति को। आप किसी कार्य को शुरू करें, लोग बाग उसकी सराहना ना करें, उसमें सहयोग ना दिखाएँ, तो बड़ा डिस्करेजमेंट होता है। लेकिन प्रभुपाद जी ने कभी भी डिस्करेजमेंट को अपने ऊपर हावी नहीं होने दिया। जो भी नकारात्मक प्रतिक्रिया उनको वहाँ पर मिलती थी, उसे वे सकारात्मक लेखों में परिवर्तित कर देते थे। जब वो भगवत दर्शन बांटने जाते तो लोग बाग कहते कि भाई किसके पास टाइम है ये सब पढ़ने के लिए? तो प्रभुपाद जी वापस आते और एक लेख लिखते, modern man having no time disease, I don't have a time, this is a disease. है तो मॉडर्न मैन की आज की बीमारी हो गई है, वो हर व्यक्ति कहता है कि मेरे पास टाइम नहीं है, है? फिर वो भगवत दर्शन बांटने जाते तो कहते कि भाई किसने देखा है भगवान को? प्रभुपाद जी वापस आके एक लेख लिखते, आईज टू सी गॉड। तो इस प्रकार से जो भी नकारात्मक अनुभव उन्हें होते वो उनको सकारात्मक रूप से उनको परिवर्तित कर देते। ऐसे समय में वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद देश के जो राष्ट्रपति हैं उनको पत्र लिखते हैं। उनको लिखते हैं कि मुझे मालूम है, मुझे ये आइडिया है कि कैसे कोई व्यक्ति भगवत धाम जा सकता है और कृपया करके मुझे पागल ना समझें, मैं इस बात को समझता हूँ और इस बात को लोगों को समझा सकता हूँ। तो इस प्रकार से आप इन बातों से ये देख सकते हैं कि कैसे प्रभुपाद जी पूरी तत्परता से, पूरी तन्मयता से प्रचार के प्रति अपने आप को समर्पित कर कर देते हैं। जब वो बैक टू गॉड हेड भगवत भगवत दर्शन का जब वो प्रकाशन करना चाहते हैं तो लोग बाग पूछते हैं कितनी प्रतियां छपनी चाहिए? तो प्रभुपाद जी कहते हैं कि वास्तव में प्रतियां तो इतनी छपनी चाहिए कि पूरे विश्व में इनका वितरण हो सके। America के लिए दस हजार कॉपी चाहिए, बेल्जियम के लिए पांच हजार कॉपी चाहिए, चाइना के लिए पंद्रह हजार कॉपियां चाहिए। जेब में उनके पैसे नहीं हैं, लेकिन उनकी जो दृष्टि है, उनका जो देखने का जो नजरिया है, वो विश्वव्यापी है। वो भविष्य में देख सकते हैं कि हमें इतना कार्य करना है। <clears throat> महात्मा गांधी जी को भी इस समय वो एक पत्र लिखते हैं। वो कहते हैं कि महात्मा गांधी आप जो हैं वो नेता हैं, लोग बाग आपको फॉलो करते हैं और भगवत गीता में कहा गया है कि जो जो काम नेता करता है वो वो सामान्य जन फॉलो करते हैं। तो आपको तुरंत ही है भारत में भगवत गीता के अध्ययन को अपना लेना चाहिए और भगवत गीता के अध्ययन को आपको स्वीकार कर लेना चाहिए। आपको मेरे साथ आ जाना चाहिए और हम मिलकर भगवत गीता का प्रचार करेंगे, प्रसार करेंगे। अगर आप ये सब काम नहीं करते हैं तो वास्तव में आप बड़ी असामान्य मृत्यु को प्राप्त होंगे। ऐसा प्रभुपाद जी ने दिसंबर उन्नीस में महात्मा गांधी जी को पत्र लिखा था, जिसका उन्हें कोई जवाब नहीं मिला। लेकिन जनवरी 1948 में हम पाते हैं कि महात्मा गांधी जी की हत्या कर दी गई थी। तो प्रभुपाद जी ने जो ये एक प्रकार की जो भविष्यवाणी करी कि आप एक असामान्य मृत्यु प्राप्त करेंगे, एक इनग्लोरियस डेथ आप प्राप्त करेंगे, वो सच हुई। तो इस प्रकार से अब देखते हैं कि कैसे प्रभुपाद जी ने भारत में अनेक अनेक प्रकार के संघर्ष किए। अब थोड़ा सा हम प्रभुपाद जी के जो संघर्ष हैं, जब वो अमेरिका गए तो हम देखते हैं कि किस प्रकार के संघर्ष उन्होंने अमेरिका जाने में किए। <clears throat> अमेरिका जाने के लिए उन्होंने जलदूत जहाज़ में उन्होंने उनको टिकट मिला, वो भी टिकट भी उनको बड़ी कठिनाई से मिला। सुमति मुरारजी जो एक सिंधिया जहाज़ कंपनी की जो मालकिन थी, उन्होंने बहुत ही जतन के बाद ही उनको जहाज़ का एक टिकट दिया, जो कि एक मालवाहक जहाज़ था। वो पैसेंजर जहाज़ भी नहीं था, मालवाहक जहाज़ था। जहाज़ में चढ़ने के बाद प्रभुपाद जी को सी सिकनेस हुई, समुद्री बुखार हुआ और दिल का दौरा पड़ा। और दिल का दौरा भी इतना तीव्र था कि प्रभुपाद जी अपनी डायरी में लिखते हैं कि यदि एक दौरा मुझे और पड़ गया होता तो शायद मैं नहीं बचता। तो ऐसी कठिन कठिन परिस्थितियों में प्रभुपाद जी उन्होंने अपनी अमेरिका की यात्रा आरंभ करी। <clears throat> अमेरिका पहुँचने के बाद भी उनकी परिस्थितियाँ जो थी वो बहुत ही कठिन थी। और कुछ लोगों का तो ऐसा लिखना है जो अमेरिका के एक बड़े विशेष एक प्रसिद्ध धर्म के जो जानकार हैं वो लिखते हैं कि प्रभुपाद जी जब अमेरिका आए और वो सफल कैसे हो पाए, ये बात पचा पाना बहुत ही कठिन है। और बहुत ही अत्यंत कठिन परिस्थितियों में प्रभुपाद जी ने अमेरिका में प्रचार आरंभ किया। और वो कठिन परिस्थितियाँ क्या थी? वो वृद्धावस्था उनकी थी। जब अमेरिका में प्रभुपाद जी पहुँचे तो उनकी आयु थी सत्तर वर्ष। तो सत्तर वर्ष की आयु में तो व्यक्ति रिटायर होता है, आराम करता है, पोते पोतियों के साथ खेलता है, लेकिन ऐसी आयु में उन्होंने अमेरिका में जाकर वहाँ पर अपने गुरुदेव की जो आदेश था उसको पालन करने के लिए उन्होंने संघर्ष किया।
उनके पास उनके मिशन की कोई रूपरेखा नहीं थी। हम जब आज आज की तारीख में जब प्रचार करते हैं, जो आज के दिनों के जो प्रचारक हैं, जैसे आप उदाहरण लीजिए, जैसे मैं प्रचार करता हूँ, तो हमारे लिए पुस्तकें हैं, हमारे लिए लोगों की गाइडेंस है, इतना सब कुछ तैयार हमको मिलता है, लेकिन प्रभुपाद जी के सामने ऐसी कोई रूपरेखा नहीं थी। उनको जो वीजा मिला वो भी केवल तीन महीने का वीजा मिला था, इससे ज्यादा उनको वीजा नहीं मिला गया, मिला था। तीन महीने के बाद उन्हें भारत वापस आना था। उनके पास रहने का कोई स्थान नहीं था। जब वो America पहुँचे तो अपने मित्र के पुत्र के यहाँ रुके, जहाँ पर वो कुछ ही दिनों तक वहाँ पर रुक पाए। वहाँ से वो एक डॉक्टर राम मूर्ति थे, उनके स्टूडियो में, योगा स्टूडियो में उन्हें उन, उनको रुकने को मिला। उसके बाद वो एक दूसरे कमरे में गए, वहाँ पर उनका टेप रिकॉर्डर चोरी हो गया। वहाँ से वो एक हिप्पी कॉलोनी में रहने के लिए गए जिसका नाम था बावरी। वहाँ पर एक ड्रग एडिक्ट ने उनके ऊपर हमला कर दिया। फिर उसके बाद वो किसी एक दूसरे अपने अनुयायी के घर पर गए, वहाँ पर भी उनको ज्यादा इस दिनों तक रहने नहीं दिया गया। फिर ultimately twenty six seventh second avenue में उनको एक वहाँ पर ठिकाना मिला। तो देखिए, रहने का कोई स्थान नहीं था और उन्हें हर बार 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 दर दर भटकते हुए उनको अपने रहने का स्थान बदलना पड़ता था। America में वो किसी को जानते नहीं थे, हैं वो अक्सर वो लिखते हैं कि मैं कई बार जब America की सड़कों पर एमलेसली, बिना किसी उद्देश्य के अक्सर घुमा करता था, मेरी समझ में नहीं आता था कि कहाँ से शुरू किया जाए, कैसे शुरू किया जाए। उनके पास कोई धन नहीं था। जब वो India से, भारत से जब वो America गए तो महज उनकी जेब में सिर्फ चालीस रुपए थे और चालीस रुपए उन दिनों America में केवल कुछ घंटों में खर्च हो जाने वाली धनराशि हुआ करती थी। America की उनको कोई जानकारी नहीं थी, कोई शहर कैसा है, कहाँ है। आज की तारीख में तो आप गूगल के माध्यम से, इंटरनेट के माध्यम से हर जानकारी ले सकते हैं, रास्ता कहाँ जाना है, पता ठिकाना कहाँ निकालना है, सब निकाल सकते हैं। लेकिन उस समय में कोई उनको जानकारी नहीं थी, कोई उनको जानने वाला नहीं था। जब उन्होंने अपना प्रचार शुरू किया तो बेहद कठिन लोगों में उन्होंने अपना प्रचार शुरू किया। वो कौन से लोग थे? हिप्पी। हिप्पियों की हिप्पियों की फिलोसफी क्या थी? हिप्पियों की फिलोसफी ये थी कि ड्रग्स लो, सेक्स करो, और इस तरह से वो अपना जीवन बिताया करते थे। और प्रभुपाद जी जिस फिलोसफी को लेकर जा रहे थे उसमें क्या था? कोई नशा नहीं करना है, किसी प्रकार का अवैध स्त्री पुरुष संबंध नहीं करना है, रोज नहाना है, भगवान का नाम लेना है, है? <clears throat> Hippie जो थे वो किसी भी वरिष्ठ को, किसी भी अथॉरिटी को अस्वीकार करते थे। और प्रभुपाद जी जो थे वो हिप्पियों से लगभग इनकी आयु कितनी थी? इकहत्तर बहत्तर वर्ष की आयु थी। तो बड़े कठिन लोगों को उनको वहाँ प्रचार करना पड़ा। ऐसे लोगों को प्रचार करना पड़ा जो नशे में धुत रहा करते थे। ऐसे लोगों को प्रचार करना पड़ा जो भगवान कृष्ण का जिन्होंने नाम तक नहीं सुना।
अब आप किसी को भगवत गीता का प्रवचन देने जा रहे हैं जिसमें आप बता रहे हैं कि अर्जुन और कृष्ण के बीच में संवाद है, तो वहाँ लोगों को ये पता ही नहीं है कि अर्जुन कौन है, कृष्ण कौन है। तो ऐसी कठिनाइयों में उन्होंने वहाँ पर अपना प्रचार इत्यादि वहाँ पर उन्होंने उनको करना पड़ा। तो आप देख सकते हैं कि कैसे भारत में उनकी निजी जो व्यापार से संबंधित जो इतनी बड़ी-बड़ी उन्होंने झटके झेले, उसके बाद परिवार को लेकर उनको कोई समर्थन नहीं मिला, ना पत्नी से समर्थन मिला, ना संतान से समर्थन मिला। बड़ी कठिन परिस्थितियों में, बड़ी विषम परिस्थितियों में उन, उनको अमेरिका देश की उनको यात्रा करनी पड़ी। अमेरिका में भी उनका मार्ग जो था बहुत ही दुष्कर था, बहुत ही कठिन था विदेश में। और इन सब बातों से आप देख सकते हैं कि कैसे Srila Prabhupada जी का जो जीवन था पूरा संघर्ष से भरपूर रहा। और इनकी प्रभुपाद जी की इस कथा से, इस, इस कहानी से, इस जीवन चरित्र से आप सरलता से ये बात अनुभव कर सकते हैं, कम से कम मैं तो कर ही सकता हूँ कि जो आज आप इस्कॉन संस्था का रूप देख रहे हैं, जो साधन संसाधन जो आप देख रहे हैं इंटरनेट के माध्यम से, पुस्तकों के माध्यम से, वो किस व्यक्ति ने किन परिस्थितियों में, किन कठिनाइयों में आरंभ किया, उसको आप इस कथा के माध्यम से समझ सकते हैं। तो <clears throat> आज की ये जो कथा है, इसीलिए प्रभुपाद जी के चरित्र के ऊपर कहने की जो, जो मेरी अभिलाषा थी, जो इच्छा थी, वो यही बात समझाने के लिए थी कि ऐसे महान व्यक्ति के प्रति हमें सदैव ही कृतज्ञता का भाव हमारे मन में होना चाहिए और कुछ भी हम ऐसे व्यक्ति के मिशन के लिए कुछ कर सकें तो हमें करना चाहिए। बहुत बहुत धन्यवाद। माफ कीजिएगा, आपका कोई प्रश्न हो तो पूछ सकते हैं। धन्यवाद।
Thank you Prabhu ji, very nice.
Thank you Pradeep ji.
अ, कोई प्रश्न हो, कोई आपको बात समझ में ना आई हो, अ, कोई आप प्रभुपाद जी के जीवन के बारे में और कुछ जानना चाहते हो,
कहीं नहीं होता।
हम चर्चा कर सकते हैं। अशोक प्रभु जी, हरे कृष्णा।
हरे कृष्ण प्रभु जी।
हरे कृष्णा प्रदीप जी, हरे कृष्णा।
हरे कृष्णा।
चलिए चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। फिर अगली बुधवार को एक बार पुनः भेंट करते हैं और अ, अगले बुधवार को हम श्री राधा अष्टमी पर एक छोटी सी कथा करने का प्रयास करेंगे। आप सबसे अनुरोध है कि आप अवश्य आएं और कथा में भाग लें। बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए,
हरे कृष्ण हरे
हरे कृष्णा प्रभु जी।
हरे कृष्णा प्रभु
हरे कृष्णा प्रभु जी,
कृष्णा प्रभु
जी।
हरे कृष्णा जी, हरे कृष्णा,
कृष्णा प्रभु जी।
हरे कृष्णा प्रभु जी।
हरे कृष्णा प्रभु जी, हरे कृष्णा,
हरे कृष्णा प्रभु जी।
हरे कृष्णा,
हरे कृष्णा प्रभु जी।
हरे कृष्णा माता जी, हरे कृष्णा,
हरे कृष्णा।
हरे कृष्णा प्रभु जी, हरे कृष्णा।